तो कैसे हैं आप सभी लोग? आज हम पढ़ने वाले हैं excretory product and their elimination. So भाई कानों में ईयरफोन लगा लो और बैठ जाओ अच्छे से, ठीक है। Animals accumulate ammonia, okay, animals accumulate जमा करते हैं कुछ समय के लिए, ठीक है, कुछ समय के लिए इकट्ठा करते हैं किसको? Ammonia को, urea को, uric acid, carbon dioxide और water ions लाइक जैसे कि सोडियम हो गया, potassium, calcium, phos-, chlorine, phosphate और sulphate, ठीक है। ये क्या करते हैं, वो एक्यूमुलेट करते हैं कुछ टाइम पीरियड के लिए, either by metabolic activities और by other means like excess ingestion, और जो उन्होंने अंदर ले रखा है, ठीक है, खा रखा है। These substance have to be removed, ये जो जितने भी सब्सटेंस है ना इनको रिमूव्ड कर सकते हैं हम टोटली और partially. इनको हमें क्या करना है, बिल्कुल भाई रिमूव करना, हमारे अंदर बिल्कुल रहना नहीं चाहिए। In this chapter you will learn the mechanism of elimination of the substance, मतलब जो ये सब्सटेंसेस है ना इनको हम किस तरीके से एलिमिनेट करते हैं, ये चीज़ हम देखेंगे इस chapter के अंदर विथ स्पेशल एम्फेसिस। और इनका इंपॉर्टेंस क्या है, common nitrogenous waste, जैसे कि nitrogenous waste कॉमनली होती है। Ammonia, urea and uric acid are the major forms. Ammonia हो गई, ठीक है, urea, uric acid जो है वो मेजर फॉर्म में पाई जा रही हैं from nitrogen waste excreted by the animal. किसके, किसके द्वारा? एनिमल्स के द्वारा हम एक्सक्रीट कर देते हैं nitrogenous waste को, बाहर निकाल देते हैं। Ammonia is the most toxic, ammonia जो है ना वो ज़्यादा जहरीली है form and requires large amount of water. इसको बहुत ज़्यादा पानी चाहिए अगर तुम्हें अपनी बॉडी से इसको बाहर निकालना है। किसको बाहर निकालना है? Ammonia को। फॉर द इट्स elimination, इसको मारने के लिए। Whereas uric acid being the least toxic, अगर हम uric acid की बात करेंगे तो uric acid इतना toxic नहीं होता है, इसीलिए हम बोलते हैं इसको लीस्ट toxic है। Uric acid क्या है? लीस्ट toxic है। लेकिन जो Ammonia है वो कुछ ज़्यादा toxic होता है, इसलिए हमें वहाँ पे ज़्यादा पानी चाहिए होता है उसको बाहर निकालने के लिए। Can be removed with a minimum loss of water. तो हम भाई जो, अ, uric acid है ना इसको हम रिमूव कर सकते हैं, निकाल सकते हैं कम पानी से, ठीक है। ऐसा नहीं कि इसमें बहुत ज़्यादा पानी चाहिए होगा तुम्हारे को। The process of excre-, uh, excreting ammonia is ammonotelism. देखो जो प्रोसेस हो रही है ना excre-, excretory ammonia, ammonia बनने की जो प्रोसेस हो रही है उसको हम बोलते हैं अमो-, अ, Ammonotelism. Ammonotelism. Many bony fishes, ठीक है, बहुत सारी ऐसी फिशेज जिनके अंदर हड्डियाँ पाई जाती हैं, या एक्वाटिक हो गई, amphibians and aquatic insects हो गए, आर ammonotelic. अमोनोटेलिक्स मतलब वो क्या रिलीज करेंगे? Ammonia को रिलीज करेंगे। वो इंसेक्ट, वो मछलियाँ Ammonia को रिलीज करेंगी और उनको बहुत ज़्यादा पानी की नीड होगी, ज़रूरत होगी। In nature ammonia as it is readily soluble, ammonia क्या है? वो soluble होती है, is generally excreted, और जनरली excreted की जाती है by the diffusion across across body surface. किसके द्वारा? बॉडी सरफेस के द्वारा हम इसको डिफ्यूज करा देते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा देते हैं, मतलब निकाल देते हैं। थ्रू gill surface, हम गिल्स के सरफेस से भी ऐसा कर सकते हैं। इन फिशेस, फिश के अंदर ऐसा होता है। As ammonia ions, ammonia ions के बतौर। किडनी डू नॉट प्ले, अब यहाँ देख लो, kidneys do not play any significant role in its removal. Kidney भाई कोई भी काम नहीं करती है Ammonia को बाहर निकालने में। Terrestrial adaptation necessitated the production of lesser toxic. देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो, अ, टेरेस्ट्रियल पर आ गए, अडॉप्ट कर चुके हैं उस चीज़ को, तो उनके अंदर क्या होता है, lesser toxic of nitrogenous waste like जैसे कि urea हो गया और uric acid हो गया, for conservation of water. Conservation of water हम क्या करते हैं, इसको कंजर्व कर देते हैं, बदल देते हैं, किसमें, पानी में बदल देते हैं। Mammals, many terrestrial amphibians and marine fishes. देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, जैसे कि मैमल्स हो गए और एम्फीबियंस हो गए और मैरीन फिशेस हो गई, मेनली एक्सक्रीट, वो एक्सक्रीट करती हैं, बाहर के बाहर निकालती हैं urea को, ठीक है, एंड आर कॉल्ड यूरियोटेलिक। उसको हम क्या बोलते हैं, यूरियोटेलिक। अगर Ammonia निकल रही है, एक्सक्रीट हो रही है किसी भी, अ, लिविंग ऑर्गेनिज्म से, तो उसे हम बोलते हैं Ammonotelic. और अगर <clears throat> urea बाहर निकल रही है, एक्सक्रीट कर रहे हैं, तो उसे हम बोलते हैं यूरियोटेलिक एनिमल्स, ठीक है। Ammonia produce by metabolism is converted into urea. देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, इसको हम क्या कर रहे हैं, Ammonia को ही, जो Ammonia थी ना एन एच थ्री, Ammonia को हम प्रोड्यूस हो रही है बाय मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म के द्वारा इज कन्वर्टेड, इसको हमने कन्वर्ट कर दिया है इनटू urea. किसमें, urea. इन द लिवर, कहाँ पे, लिवर के अंदर ऐसा हम कर रहे हैं, लिवर के अंदर हम ऐसा कर रहे हैं, मतलब Ammonia को किसमें बदल दे रहे हैं हम, urea में बदल दे रहे हैं, लेकिन कहाँ पे बदल रहे हैं, कहाँ पे ये प्रोसेस हो रही है, लिवर के अंदर, ठीक है। Of these animals and release into the blood, और इसको हम वापस से ब्लड में छोड़ देते हैं, किसको, urea को, ठीक है। Which is filtered and excreted out by the kidney. बाद में क्या होता है, यू-, अ, मतलब ब्लड जब जाता है ना किडनी की तरफ, तो वहाँ पे क्या करता है, उसको वो फिल्टर करेगा और भाई excretory product को बाहर की तरफ निकाल देगा। Some amount of urea may be retain, कुछ अमाउंट urea का जो है ना वो रह जाता है, रिटेन का मतलब होता है रह जाता है, in the kidney matrix, kidney की जगह पे, ठीक है। Of some of these animals to maintain a desired osmolarity. क्यों रह जाता है, क्योंकि वो ऑस्मोलेटरी को मेंटेन कर रखे, ठीक है, कहीं ऐसा ना हो कि ऑस्मो जो है ना वो सब कुछ गिर जाए और फिर दिक्कत हो जाएगी, तो इसलिए हम थोड़ा urea जो है ना वो बचा के रखते हैं, जिससे कि ऑस्मोलेटरी का बैलेंस बना रहे। रेपिटाइल्स, बर्ड्स, लैंड स्नेल्स, अगर हम रेपिटाइल्स, बर्ड और स्नेल की, स्नेल्स की बात करें, and insect excrete nitrogenous waste. ये क्या, क्या वेस्ट निकाल रहा है, nitrogenous waste as uric acid. Nitrogenous waste तो है, लेकिन किस फॉर्म में निकाल रहे हैं, uric acid की फॉर्म में निकाल रहे हैं।
In the form of pellet और पेस्ट, ठीक है, ये थोड़ा गाढ़ा टाइप का होता है, पेस्ट टाइप का होता है, with a minimum loss of water, इसके अंदर बहुत कम पानी का खर्च होगा, and are called urio, uricotelic animals, ठीक है, ऐसे एनिमल्स को हम क्या बोलते हैं, यूरिकोटेलिक एनिमल्स बोलते हैं। तो अभी हमने क्या पढ़ा, अभी हमने क्या पढ़ा है, सिर्फ यही तो पढ़ा है कि Ammonotelism क्या होता है। Ammonotelism वो होता है कि Ammonia को बनने को हम Ammonotelism बोलते हैं, ठीक है। और फिर जो, अ, लिविंग ऑर्गेनिज्म Ammonia को बाहर निकालते हैं बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ करके, तो उसे हम बोलते हैं ammonotelic. और अगर हम बात करें जो urea को बाहर निकालते हैं, एक्सक्रीट करते हैं, तो उनको कम पानी की ज़रूरत पड़ती है कंपैरिजन टू, अ, Ammonia को निकालने में। सो यहाँ पे हमारे को कम पानी की ज़रूरत पड़ती है, तो इस-, इसलिए हम बोलते हैं इन एनिमल्स को यूरियोटेलिक, ठीक है, क्योंकि you-, urea को बाहर निकाल रहे हैं। और अगर मैं बात करूँ इंसेक्ट की, तो इनको बहुत ही ज़्यादा कम पानी की ज़रूरत पड़ती है और ये जो एक्सक्रीट करते हैं वो पेस्ट टाइप का होता है, जिसे हम बोलते हैं यूरिकोटेलिक एनिमल्स, ठीक है। तो अगर तुम्हें अभी तक कुछ समझ में आया है और मेरे हिसाब से समझ में आया होना चाहिए, तो भाई लाइक करो और सब्सक्राइब करो, ठीक है। आगे देखो, a survey of animals kingdom present a variety of excretory structure. मतलब ये क्या बोल रहा है, अगर हम, इन्होंने सर्वे किया है एनिमल किंगडम पे बहुत ज़्यादा प्रेजेंट पाए जाते हैं वैरायटी ऑफ एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर, अलग अलग तरीके के एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर पाए जाते हैं। इन मोस्ट ऑफ इनवर्टिब्रेट, अगर हम इनवर्टिब्रेट की बात करें, these structure are simple tubular forms. ये स्ट्रक्चर जो है ना वो सिंपल ट्यूबुलर ट्यूब की तरह फॉर्म में होंगे। Whereas vertebrates have complex tubular organs called kidney. अगर मैं वर्टिब्रेट की बात करूं जिनके अंदर बैकबोन प्रेजेंट होती है, वर्टिब्री प्रेजेंट होती है, तो उनके अंदर एक स्पेशल ऑर्गन होता है जिसे हम बोलते हैं किडनी, ठीक है। Some of these structure are mentioned here, और कुछ यहाँ पे इन्होंने बता दिया है, यहाँ पे मतलब मेंशन कराया गया है स्ट्रक्चर, जैसे कि प्रोटोनेफ्रिडिया और flame cells are the excretory structure in Platyhelminthes. देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि इनके अंदर जो है ना वो नॉर्मली वैसा होगा जैसा कि सिंपल ट्यूबुलर टाइप का होगा, ठीक है। प्लेटीहेलमिन्थीस ये याद रख लेना, प्रोटोनेफ्रिडिया और फ्लेम सेल्स, या तो फ्लेम सेल्स हो गई। The excretory structure in Platyhelminthes, flat worms, और एग्जाम्पल दिया है उन्होंने प्लेनेरिया। ये तुमने सबके सब एनिमल किंगडम में पढ़े होंगे, ठीक है। Rotifers, some Annelida and Cephalochordata, amphioxus, protonephridia are primarily concerned with ionic and fluid volume regulation. देखो क्या बोल रहा है कि अब यहाँ पे उन्होंने वहाँ पे नाम बता दिया और यहाँ पे उन नामों के थोड़ा सा बड़ा के लिख रहा है कि जैसे कि प्रोटोनेफ्रिडिया है आर प्राइमली कंसर्न, इसमें प्राइमली कंसर्न हम क्या चीज़ देखते हैं, प्राइमली आयनिक देखते हैं कि आयंस कितने हैं और फ्लूइड का वॉल्यूम कितना रह रहा है, ठीक है। Regulation, we know that osmo regulation, इसी को हमने क्या बोल दिया, ऑस्मो रेगुलेशन बोल दिया, क्योंकि हम आयंस को चेक कर रहे हैं ना, आयंस के आयंस को कंसल्ट करके ही हम फ्लूइड को देख रहे हैं, तो इसलिए हम बोल दिया osmo regulation. Nephridia are the tubular excretory structure. Nephridia के अंदर कैसे स्ट्रक्चर पाया जाता है, ट्यूबुलर एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर पाया जाता है of earthworm and other Annelida, और अर्थवॉर्म के अंदर भी ऐसा ही होगा, ठीक है, और एनिलिडा में भी यही देखने को हमारे को मिलेगा, ठीक है। Nephridia helps to remove nitrogenous waste and maintains a fluid and ionic balance. यहाँ पे भी वही बात बोल दी कि ये आयनिक बैलेंस को बना के रखेगा और मेंटेन करेगा फ्लूइड को। ऐसा ना हो कि सारा का सारा फ्लूइड इन्होंने एक्सक्रीट कर दिया, फिर भाई मेंटेन ही नहीं कर पा रहे, मर जाएंगे, ठीक है। तो ये नेफ्रिडिया के अंदर भी ऐसा ही होता है। आगे देख लो, Malpighian, uh, tubules are the excretory structure. Okay, Malpighian एक स्ट्रक्चर है, ठीक है, जो एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर कहलाता है, ठीक है, of most of this the insect including cockroach. Okay, insect बहुत ज़्यादा इसमें इंक्लूड होते हैं, पाए जाते हैं, जैसे कि कॉकरोच हो गया। कॉकरोच को अं-, कॉकरोच के अंदर तुम्हारे को क्या देखने को मिलेगा, माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स देखने को मिलेंगे। माल्फिजियन ट्यूब्यूल क्या करेगा, एक वो स्ट्रक्चर है जो एक्सक्रीशन के काम में आता है, ठीक है। Malpighian tubules help in the removal of nitrogenous, देखो रिमूव करता है किसको, नाइट्रोजेनियस को, वेस्ट को, and osmoregulation. Okay, antennal gland और green gland perform the excretory function. ये क्या बोल रहा है, एक एंटीनल ग्लैंड्स होती हैं या आप बोल सकते हो उसको ग्रीन ग्लैंड्स, परफॉर्म करती हैं एक्सक्रीटरी फंक्शन। कौन सा काम करती है भाई, ये एक्सक्रीटरी फंक्शन का काम करती है, क्रस्टेशियस लाइक प्रॉन्स, ठीक है, जैसे कि प्रॉन्स होते हैं ना, उनके अंदर हमें देखना, देखने को मिलती हैं। तो मैं, मैं बता रहा हूँ, अगर तुमने एनिमल किंगडम पढ़ा होगा ना तो तुम्हारे को ये एनिमल्स के नाम समझ में आते होंगे। सो अगर समझ में आ गए तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। बाकी एनिमल किंगडम पढ़ोगे तो ये सारे के सारे नाम समझ में आ जाएंगे और उधर भी क्लियर हो जाएगा। तो फाइनली अब हम आ चुके हैं human excretory system. In human the excretory system consist of a pair of kidney, one pair of ureters, a urinary bladder and a urethra. तो यहाँ पे देख लो, एक पेयर क्या होता है हमारे पास, एक जोड़ी क्या होती है किडनियाँ, एक जोड़ी होती है तुम्हारे पास, एक जोड़ी यूरिटर होता है, one pair of ureter. Okay, फिर देखो यूरिनरी ब्लैडर हमारे पास ए होता है, एक ही यूरिनरी ब्लैडर होता है, ठीक है, ये पेयर में नहीं होता, आ यूरिथ्रा, और यहाँ पे भी इन्होंने ए लगा दिया है, एक ही यूरिथ्रा होता है, फिगर में दिखा दिया गया है इन्होंने। किडनी और रेडिश ब्राउन, किडनी कैसी होती है, रेडिश ब्राउन की होती है, बीन शेप्ड होता है इसका, ठीक है, बीन शेप की होती है। Structure situated between the level of last thoracic, कहाँ पे प्रेजेंट होती है लास्ट थोरेसिक, ये तुम्हें पता होना चाहिए, last thoracic and third lumbar, ठीक है, थर्ड लंबर वर्टिब्रा। तो ये अगर तुमने वर्टिब्रास पढ़ी है ना, तो वहाँ पे हमारे पास थोरेसिक वर्टिब्रा आती है, लंबर आती है, तो इसी तरीके से लास्ट थोरेसिक वर्टिब्रा और third lumbar vertebra close to the dorsal inner wall. Dorsal का मतलब हो गया पीछे की तरफ, इनर वॉल अंदर की दीवार की तरफ होती है, of the abdominal cavity, abdominal cavity के, ठीक है, एब्डोमिनल कैविटी में डोर्सल पीछे की तरफ अंदर की दीवार की तरफ होती है लगी हुई, ठीक है। Each kidney of an adult human, हर एक किडनी एक अडल्ट ह्यूमन की मेजर 10 से 12 सेंटीमीटर कितनी होती है, 10 से 12 सेंटीमीटर इन लेंथ, उसकी लंबाई कितनी होगी, 10 से 12 सेंटीमीटर। अब तुम कैसे याद रख सकते हो, मैं बताऊं, अगर तुमने बचपन में एट्थ क्लास में स्केल देखा होगा तो वो 10 से 12 सेंटीमीटर का आता था शायद, मेरे को जहां तक पता है, ठीक है। तो वैसे याद रख सकते हो, 10 से 12 सेंटीमीटर की किडनी होती है।
ठीक है। फाइव से सेवन सेंटीमीटर उसकी वेट हो गई और दो से तीन सेंटीमीटर, ये याद होना चाहिए, फाइव से फाइव से सेवन तक उसकी क्या हो गई, चौड़ाई हो गई, और दो से उसकी तीन सेंटीमीटर तक उसकी थिकनेस हो गई, मोटाई हो गई, ठीक है। तो अभी हमने किडनी को थ्री डी में देख लिया, उसकी मोटाई, लंबाई, चौड़ाई। विथ एन एवरेज वेट, अगर मैं वेट की बात करूं किडनी की तो वो होती है वन ट्वेंटी से लेके one seventy gram, okay. Toward the centre of the inner concave surface, okay, अगर हम टुवर्ड आगे की तरफ देखेंगे ना, द सेंटर बीच में एक इनर कॉनकेव सरफेस होती है। कैसी होती है? कॉनकेव सरफेस होती है of the kidney is a notch, ठीक है, it is called hilum, hilum, okay. तो उस, उस हिस्से को हम क्या बोलते हैं, उस नोच को क्या बोलते हैं हम, हीलियम बोलते हैं। तो यहाँ पे मैं तुम्हें दिखाऊं तो ये देख रहे हो, ये वाला जो हिस्सा है ना, ये वाला जो हिस्सा है, इसी को हम हीलियम बोलते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, through which ureter blood vessels, अब यहाँ से देख लो इससे क्या क्या निकल रहा है, यूरिटर निकल रहा है, ब्लड वेसल्स हो गई, ओके, ब्लड वेसल्स हो गई, नर्व्स इंटर करती हैं, ठीक है, इधर यूरिटरा और ब्लड और नर्व, नर्व वेसल्स जो है ना वो सारी की सारी इधर ही से एंटर करती हैं और इधर ही से ही निकलती हैं। In the in inner to the hilum is a broad funnel shaped space called the renal pelvis. एक बड़ा सा शेप्ड होता है, ठीक है, चौड़ा सा शेप होता है जिसको हम बोलते हैं रेनल पेल्विस। इसी में तुम्हारी स्टोन आके जम जाती है और भाई दिक्कत होने लगती है, ठीक है, विथ प्रोजेक्शन कॉल्ड कैलिसिस, ठीक है। The outer layer of kidney is a tough capsule, okay. Inside the kidney there are two zones, okay. अगर हम किडनी के अंदर की तरफ से देखें ना तो हमारे को दो जोन्स दिखाई देते हैं। एंड आउटर कॉर्टेक्स, एक होता है बाहर की तरफ जिसे हम बोलते हैं कॉर्टेक्स, एंड इनर अगर मैं अंदर की तरफ बात करूं तो उसे हम बोलते हैं medulla, okay. The medulla is divided into a few conical masses. Medulla को हमने कोनिकल मासेस के अकॉर्डिंग उसको डिवाइड कर दिया है। मेडुलरी पिरामिड्स, जैसे कि उसके अंदर हमारे को पिरामिड्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। Projecting into the calyces, sign आ गया कैलिक्स इसका, मतलब सिंगल अगर हम बोलेंगे तो कैलिक्स हो जाएगा। The cortex extend in between them. यहाँ पे अगर तुम स्ट्रक्चर देखते हो तो यहाँ पे जो दिख रहा है ना, ये, ये, ये वाला जो हिस्सा है, ये पिरामिड्स है, ठीक है, ये पिरामिड से ऊपर वाला कॉर्टेक्स है और ये बीच वाला जो हिस्सा है जिसके अंदर पिरामिड्स आ रहे हैं, ये इन्होंने बोल दिया है मेडुला, ओके। सो अभी आगे चलते हैं। Medullary pyramids as renal columns called columns of Bertini, okay. तो इनके बीच में जो जगह खाली होती है ना उसको हम बोलते हैं कॉलम्स ऑफ बर्टिनी, ओके। मैं बताता हूँ, ये जो जगह खाली दिख रही है ना इसको हम बोलते हैं कॉलम्स ऑफ बर्टिनी बोलते हैं, समझ में आया? कॉलम्स ऑफ बर्टिनी बोलते हैं इसको, तो हम पिरामिड्स बोलते हैं, ठीक है।
आगे चलें। Each kidney has nearly one million, हर एक किडनी में कितने कितने million complex tubular structure nephrons के वन मिलियन। हर एक किडनी में, एक किडनी में वन मिलियन होगा, तो दो किडनी तुम्हारे पास तो टू मिलियन नेफ्रॉन्स है, समझ रहे हो, दो मिलियन नेफ्रॉन्स लेके घूम रहे हो तुम। Which are the functional unit, जो कि एक फंक्शनल यूनिट है किसकी, किडनी की, ठीक है। Each nephron has two part, हर एक नेफ्रॉन के दो पार्ट हैं, the glomerulus and the renal tubules. तो दो पार्ट कौन कौन से, एक है ग्लोमेरुलस और दूसरा है रेनल ट्यूब्यूल, ठीक है। Glomerulus is a tuft of capillaries, glomerulus जो है ना वो कैपिलरीज से मतलब घिरा हुआ होता है, formed by the efferent arteriole, जिसमें हमारे पास एफरेंट आर्ट्रियोल देखने को मिलती है, a fine branch of renal artery, और हमारे को रेनल आर्टरी भी देखने को मिलती है, ठीक है। Renal artery. Blood from the glomerulus is carried away by an efferent arteriole. तो यहाँ पे दो तरीके की इन्होंने आर्ट्रियोल बताई है, एक होती है एफरेंट आर्ट्रियोल और एक होती है एफरेंट आर्ट्रियोल। एफरेंट आर्ट्रियोल वो होती है जो किडनी की तरफ को जाएगी, अंदर को लेके जाएगी, ठीक है, ब्लड को। और इफरेंट क्या होगी, जो बाहर निकाल देगी ब्लड को, ठीक है, दूर जाएगी। तो ये बोल रहा है कि ये blood from the glomerulus is carried away, ये बाहर की तरफ जाएगी, जिसे हम बोलते हैं एफरेंट। और एफरेंट एफरेंट जो है वो अंदर की तरफ, इफरेंट जो है वो बाहर की तरफ जाएगी, ठीक है। The renal tubule begins with a double walled cup like structure called Bowman capsule, ठीक है। रीनल ट्यूब्यूल जो है ना वो स्टार्ट होता है, ठीक है, डबल वॉल्ड, दो वॉल होती हैं और उसका जो स्ट्रक्चर है वो कप जैसा है, उसका नाम रखा गया है Bowman capsule, which enclose the glomerulus. Glomerulus along with Bowman capsule is called Malpighian body. तो ये क्वेश्चन आ जाता है कि मालफिजियन बॉडी हम किसे बोलते हैं, तो ग्लोमेरुलस और बोमन कैप्सूल को अगर हम ऐड कर दें या मिला दें, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं मालफिजियन बॉडी, या हम बोल सकते हैं रीनल कार्पोसल, ठीक है। The tubule continues further to form a highly coiled network. इसे अब देखो यहाँ पे क्या कर रहा है, जो ट्यूब्यूल्स थी ना वो कंटिन्यूसली क्या करेंगे, फर्दर्स आगे की तरफ फॉर्म बनाएंगी, हाईली बहुत ही ज़्यादा कॉइल्ड नेटवर्क बनाएंगे, ठीक है, जिससे हम बोल रहे हैं प्रॉक्सी प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। अगर तुमने अभी तक स्ट्रक्चर नहीं देखा तो पहले अपना ऊपर वाला स्ट्रक्चर देख लेते हैं। अब यहाँ पे स्ट्रक्चर में देखो क्या है, ये तुम्हारे पास एक किडनी का एक your excretory system का यहाँ पे इन्होंने स्ट्रक्चर दे रखा है। तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे इन्होंने दिखा दिया है किडनी के ऊपर क्या लगी है, एड्रेनल ग्लैंड। तो दो दो किडनी है तो तुम्हारे पास दो एड्रेनल ग्लैंड प्रेजेंट होती है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लो रीनल आर्टरी हो गई। रीनल आर्टरी का काम क्या है, ब्लड लेके आती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके आई। जैसे हार्ट ने पंप किया, ओके, जैसे ही हार्ट ने पंप किया तो ये भाई साहब सीधे सीधे रीनल आर्टरी से किडनी में जाता है। फिर यहाँ पे क्या है, ये यहाँ से जो ब्लड है उसको प्यूरिफाई करेगी, फिल्टर करेगी और रीनल वेन के द्वारा ना वापस भेज देगी। ओके, ये हमारे पास किडनी आ गई, ये हमारे पास डॉर्सल अरोटा आ गया और ये यूरिटर हो गए, जो कि दो होते हैं, एक पाइप ये आ रहा है, एक ये पाइप आ रहा है, दो यूरिटर हो गए। यूरिन ब्लैडर एक हो गया हमारे पास, यूरिथ्रा भी हमारे पास एक ही है। ओके, अब यहाँ पे देख लो, किडनी के दो रीजन देखे गए थे अंदर से, एक कॉर्टेक्स वाला था और एक मेडुला था, ठीक है। दो रीजन थे, कॉर्टेक्स और मेडुला, और इसको हमने बोल दिया था पेल्विस, वो तो इन्फीरियर वेना कावा हो गई। और बाकी तुम्हें अगर और अच्छे से देख रहे हो तो यहाँ पे तुम्हारे को पिरामिड्स भी दिखेंगे और कॉलम्स ऑफ बर्टीनिया भी दिखेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट स्ट्रक्चर पे। तो नेक्स्ट स्ट्रक्चर जो है वो हमारा ये है। तो यहाँ पे देख लो मेडुलरी पिरामिड्स लिखे हुए, तो ये मेडुलरी पिरामिड्स होते हैं, शायद ग्यारह से बारह पाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे कहते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात है यहाँ पे, ठीक है। कैलिक्स हो गए, वैसे यहाँ पे सात है तो सात ही याद रखना तुम, क्योंकि एनसीईआरटी में सात दिए हुए हैं। तो अगर ऑप्शन आ जाए कि सेवन है तो भाई सेवन टिक करके पहले आना तुम्हारे को। फिर देखो यहाँ पे कैलिक्स देखने को मिल रहा है तुम्हारे को। ओके, रीनल आर्टरी हो गई, renal vein, renal pelvis. Okay, ये पेल्विस वाला रीजन है जहाँ पे तुम्हारी स्टोन मतलब बनती है या इकट्ठी हो जाती है यहाँ पे। फिर ये तुम्हारा यूरिटर आ गया, ये कॉर्टेक्स वाला रीजन आ गया, ये रीनल कैप्सूल आ गया। ऊपर एक परत लगी हुई होती है, जिस तरीके से लिवर पे कैप्सूल की एक परत लगी हुई होती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, गिल्सन कैप्सूल बोलते हैं ना, इसी तरीके से इस पर भी एक परत होती है, ठीक है, इसे हम बोलते हैं रीनल कैप्सूल। और ये हो गया रीनल कॉलम्स। ओके, आगे चले, आगे देख लो <clears throat> प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स तक पढ़ लिया था ना हमने। अब ये वाला स्ट्रक्चर देखते हैं, <clears throat> एफरेंट आर्ट्रियोल। एफरेंट आर्ट्रियोल मैंने बताया था कि ये अंदर की तरफ जाएगी, तो भाई ये अंदर की तरफ जा रही है और ब्लड अब भी ऐसे करके जाएगा। ओके, ठीक है, ब्लड ऐसे करके गया। अब ये जो मतलब नेटवर्क है ना यहाँ पे आर्टरीज का, कैपिलरीज का, तो इसको हमने बोल दिया एक गुच्छे को ग्लोमेरुलस। क्या बोल दिया? ग्लोमेरुलस। और ये जो तो हमारे को येलो कलर का दिखाई दिया है एंगल टाइप का, तो इसको हमने बोल दिया बोमन कैप्सूल। क्या बोल दिया हमने इसको? बोमन कैप्सूल। तो ग्लोमेरुलस और बोमन कैप्सूल को अगर हम मिला देते हैं तो बनती है माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स, ठीक है। <clears throat> फिर इसके बाद क्या हो रहा है, ये देखो ये ऐसे घूमते हुए यहाँ पे आगे ये हो गया descending limb of loop of Henle, तो नीचे की तरफ जा रहे हैं तो ये डिसेंडिंग हो गई, ठीक है। और अगर हम ऊपर की तरफ जा रहे हैं तो ये हो गई ascending, ascending limb of loop of Henle. Okay, और ये हो गई तुम्हारे पास, ये तो वसा रेक्टा हो गई क्योंकि इसके अंदर ब्लड जा रहा है। ओके, और ये देखो ये यहाँ से अंदर लेके आ रही थी और ये ब्लड को दूर लेके जा रही है, तो इसलिए हम बोलते हैं इसको एफिरेंट आर्ट्रियोल। क्या बोलते हैं हम इसको? एफिरेंट आर्ट्रियोल। फिर हमारे को क्या देखने को मिलता है? फिर हमारे को देखने को मिलता है प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, ठीक है। फिर हमारे को लास्ट वाला पार्ट देखने को मिलता है जिसे हम बोलते हैं डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स। और अभी हमारे पास एक और डक्ट बची है जिसमें सारे के सारे आ, मतलब ये नेफ्रॉन्स जो है ना वो आके जुड़ते हैं, उसे हम बोलते हैं कलेक्टिव डक्ट। इसी तरीके से अगर मैं इसको यहाँ से कॉपी करके इधर लगा दूँ तो इधर से वापस से ऐसे करके यहाँ पर आएगा तुम्हारा फिल्टर होने के बाद, ठीक है। तो यहाँ पे ये कलेक्ट कर लेगी, ये डक्ट जाके वहाँ पे छोड़ देगी, किडनी के जो हिस्सा होता है ना कैलिक्स वाला, वहाँ पे जाके छोड़ देती है। ओके, सो तुम्हारे को ये वाला स्ट्रक्चर समझ में आ गया तो लाइक करो भाई, लाइक लाइक मेरे को लाइक चाहिए। आगे देखें, अ हेपरिन शेप्ड, ओके अभी मैं हाईलाइट ले लेता हूँ, a heparin shaped Henle loop, okay Henle loop कैसा है, एक हेपरिन शेप्ड का है, is the next part of the tubule, okay ये नेक्स्ट पार्ट है, which has a descending, okay यहाँ पे डिसेंडिंग हमने देख लिया, and an ascending limb, okay मैंने एक डिसेंडिंग भी दिखाया तुम्हारे को और एक असेंडिंग लिम्ब भी दिखाया। The ascending limb continues as another highly coiled tubule, uh, tubular region called distal convoluted tubule. Okay, ये भी हमने देख लिया है कि एक हाईली कॉइल्ड होता है जिसे हम बोलते हैं डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। तो ये याद रखना कि हाईली कॉइल्ड कौन सा होता है, तो यहाँ पे हम हाईलाइट कर देते हैं हाईली कॉइल्ड। ओके, तो वो होता है हमारे पास डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, या हम बोल सकते हैं उसे D C T. Okay, the D C T of many nephrons opens into a straight tube called collecting duct. मैंने क्या बोला था कि बहुत सारे नेफ्रॉन्स जो है ना वो ओपन होते हैं किसमें जाके, कलेक्टिंग डक्ट में जाके। Many of which converge and open into the renal pelvis, और कहाँ पे जाके ओपन होते हैं, रेनल पेल्विस में ओपन होते हैं through medullary pyramids in the calyx. ठीक है, किस और कहाँ पे जाएंगे, मेडुलरी पिरामिड्स में जाते हुए कैलिसिस में चले जाएंगे। ठीक है, <clears throat> the Malpighian corpuscle PCT and DCT of the nephron are situated in the cortical region. तो यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, एक कॉर्टिकल रीजन होता है of the kidney where the loop of Henle dip into the medulla. देखो ये बात याद रखना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है, डिप इनटू द मेडुला। तो यहाँ पे इन्होंने क्या बताया कि जो पीसीटी है तुम्हारे पास और डीसीटी है, मतलब प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है और डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है नेफ्रॉन की, ठीक है, तो ये कॉर्टिकल रीजन में होंगे। नॉर्मली कहाँ पे होते हैं, कॉर्टिकल रीजन में होते हैं। बट लूप ऑफ हेनले जो है, ठीक है, वो कहाँ होता है, इनटू द मेडुला, वो मेडुला के अंदर होता है। समझ पा रहे हो? अगर तुमने नोट्स पढ़ी होंगे ना तो ये, ये, ये लाइन बहुत आसानी से समझ गए होगे, और नहीं पढ़ी तो शायद थोड़ी दिक्कत आ सकती है। ओके, आगे चलते हैं। In majority of nephrons the loop of Henle is too short. अगर हम मेजोरिटी देखें, ज़्यादातर हमारे को क्या देखने को मिलेगा, जो ऑफ नेफ्रॉन्स है ना, loop of Henle too short, वो कैसा होता है, बहुत ज़्यादा शॉर्ट होते हैं, and extend only very little into the medulla, और बहुत कम मेडुला में धसे हुए होते हैं, अंदर की तरफ होते हैं। Such nephrons are called cortical nephrons. ऐसे नेफ्रॉन्स को हम क्या बोलते हैं, कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स बोलते हैं। In some of the nephrons the loop of Henle is very long, और कुछ नेफ्रॉन्स ऐसे होते हैं जिनका लूप ऑफ हेनले बहुत लंबा होता है और डीप इनटू द मेडुला, और वो मेडुला के अंदर बहुत ज़्यादा घुसे हुए होते हैं। These nephrons called juxta medullary nephrons. तो नेफ्रॉन्स भाई दो तरीके के हो गए, कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स और juxta medullary nephrons. Cortical nephrons वो होते हैं जो शॉर्ट होते हैं, छोटे होते हैं, उनका लूप ऑफ हेनले छोटा होता है, तो वो मेडुलरी रीजन में नहीं जा पाते हैं ज़्यादा, जाते तो हैं लेकिन उनकी वसा रेक्टा ही बस पहुँच पाती है। लेकिन जो जक्स्टा मेडुलरी है वो बहुत ज़्यादा कैसे होते हैं, अ, लंबे होते हैं और वो डीपली मेडुला में पहुंच जाते हैं, जिसको हम बोलते हैं जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन्स, ठीक है। The efferent arteriole emerging from the glomerulus from a fine capillaries network around the renal tubule called peritubular, क्या बोलते हैं हम, पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज। तो यहाँ पे देख लो कि एफरेंट आर्ट्रियोल जो थी ना, जहाँ पे वो इमर्ज करी हुई थी, मतलब लिपटी हुई थी ग्लोमेरुलस में, वो क्या बना रही है, पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज बना रही है। अब minute vessels of this network runs parallel to the Henle loops, और ये क्या करती है, ये जो नेटवर्क है ना, ये रन करता है पैरेलल का मतलब होता है सीधा सीधा, जैसे कि लूप हेनले लूप्स फॉर्मिंग, जैसे जैसे, अ, हेनले लूप तुम्हारा बना हुआ है ना, उसी के अकॉर्डिंग पैरेलल वो भी, अ, क्या करेगा, रन करेगा, फॉर्मिंग अ यू शेप्ड, और क्या बना लेता है, यू शेप्ड बना लेता है, जिसे हम बोलते हैं vasa recta. Vasa recta is absent और highly reduce in cortical nephrons. तो देख लो भाई कि वसा रेक्टा जो है वो अब्सेंट होता है और हाईली रिड्यूस या तो बहुत ज़्यादा कम होगा किसमें, कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स में, क्योंकि कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स बहुत छोटे हैं।
मतलब यूरिन जो है ना, तुम्हारी जो पेशाब है वो किस तरीके से बनती है, तो वही चीज़ आज हम पढ़ेंगे कि किस तरीके से यूरिन का फॉर्मेशन होता है। Urine formation involves three main process. Urine जो है वो उसके अंदर इन्वॉल्व कर रही है, उसके अंदर हिस्सा ले रही है तीन प्रोसेस, ठीक है। नेमली ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, मतलब पहली जो चीज़ हिस्सा ले रही है उसका नाम है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, दूसरा है रीएब्जॉर्प्शन एंड तीसरा है सिक्रीशन, ठीक है। एक एक हिस्सा होता है जो फिल्ट्रेशन का काम करता है, दूसरा रीएब्जॉर्प्शन का मतलब होता है कि दोबारा से उस चीज़ को रीएब्जॉर्ब कर लेना, अपने अंदर अवशोषित कर लेना दोबारा से, ठीक है। और जो तीसरा हिस्सा है वो है सिक्रीशन, जो भी वेस्ट मटेरियल है उसको बाहर निकाल देना, okay. That take place in different parts of the nephron. ये जो, अ, काम हो रहा है ये अलग-अलग नेफ्रॉन के अलग-अलग हिस्सों में काम हो रहा है। The first step in urine formation is the filtration of blood. जो पहला काम है वो क्या है, ब्लड का फिल्ट्रेशन होना, मतलब ब्लड को फिल्टर करेंगे, पहला काम ये होगा, which is carried out by the glomerulus, ठीक है। ये किसके द्वारा होगा काम, ग्लोमेरुलस के द्वारा, एंड इज कॉल्ड, इसी को हम बोलते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, ठीक है। ब्लड का पहला, ब्लड का फिल्ट्रेशन जो है वो पहला स्टेप है, और ये किसके द्वारा होता है, ये होता है ग्लोमेरुलस के द्वारा, और इसी फिल्ट्रेशन को हम बोल देते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, ठीक है।
ऑन एन एवरेज 1100 से 1200 M L of blood is filtered by the kidney. ये क्या बोल रहा है, 1100 से लेकर 1200 एम एल ब्लड जो है ना वो फिल्टर हो जाता है किसके द्वारा, किडनी के द्वारा पर मिनट। हर एक मिनट में सोच लो कितना ज़्यादा तुम्हारा किडनी जो है वो ब्लड को फिल्टर कर रही है एक मिनट के अंदर, ठीक है। Which consist रफली one by fifth of the blood pumped by each ventricle of the heart in a minute. ये क्या बोल रहा है, एक मिनट के अंदर जो तुम्हारी दोनों वेंट्रिकल्स हैं वो क्या कर रही हैं, ब्लड को पंप कर रही हैं। वो जो ब्लड को पंप कर रही है उसका वन बाई फिफ्थ हिस्सा, समझ रहे हो, सबसे ज़्यादा जो ब्लड आता है वो किडनी की तरफ ही सबसे ज़्यादा ब्लड आता है बह के, ठीक है। वन बाई फिफ्थ हिस्सा जो है ना वो किडनी की तरफ आ जाता है फिल्ट्रेशन होने के लिए, यानी कि फिल्टर होने के लिए। The glomerular capillary blood pressure cause filtration. ये क्या बोल रहा है, ग्लोमेरुलर कैपिलरी जो है वो क्या करती हैं, ब्लड प्रेशर कॉज करती हैं। क्यों करती हैं, क्योंकि फिल्ट्रेशन हो जाए ब्लड का थ्रू तीन लेयर्स, मतलब तीन लेयर्स के द्वारा फिल्ट्रेशन होगा। We know that the endothelium glomerular. पहला क्या बोल रहा है, एंडोथीलियम ऑफ ग्लोमेरुलर्स, अंदर पाई जाने वाली एक लेयर होती है जिसको हम बोलते हैं एंडोथीलियम ऑफ ग्लोमेरुलर, ठीक है। Blood vessels the epithelium of Bowman capsules, ये तो ग्लोमेरुलर के उप-, अंदर हो गई, ठीक है। और दूसरा है epithelium of Bowman capsule. Bowman capsule जो है उसके ऊपर एक लेयर पाई जाती है, उसको हम बोलते हैं एपिथेलियम, ठीक है। And a basement membrane between these two layers, और इन दोनों के बीच में एक मेम्ब्रेन पाई जाती है जिसको हम बोलते हैं बेसमेंट मेम्ब्रेन। तो यहाँ पे तुम्हारे को क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे देखने को मिल रही है तुम्हारे को तीन लेयर्स, जिसका <clears throat> पहला नाम है एंडोथीलियम ऑफ ग्लोमेरुलर। ग्लोमेरुलर पे जो लेयर होती है उसे हम एंडोथीलियम बोलते हैं, मतलब अंदर पाई जाने वाली लेयर को हम बोलेंगे एंडोथीलियम। और बोमन कैप्सूल की बाहर की तरफ होगी उसे हम बोलते हैं एपिथेलियम, और उन दोनों के बीच में एक लेयर प्रेजेंट होती है उसे हम बोलते हैं basement membrane. Between these two layers the epithelial cells of Bowman capsule called podocytes. क्या बोल रहा है कि एपिथेलियम सेल जो हैं बोमन कैप्सूल में क्या होते हैं, पोडोसाइट्स कहलाते हैं, मतलब इनको हम क्या बोल सकते हैं, एपिथेलियम सेल्स को पोडोसाइट्स कह सकते हैं। और अरेंज इन इंट्रैक्ट मैनर, और एक दूसरे से किस मैनर में होते हैं, इंटैक्ट मैनर में होते हैं, मतलब एक दूसरे से मिले जुले हुए होते हैं। So as to leave some minute space, और इसीलिए उनके बीच में कुछ जगह रहती है, कॉल्ड फिल्ट्रेशन स्लाइड्स, या हम बोल सकते हैं स्लाइड पोर्स। तो ये बोल रहा है कि पोडोसाइट्स क्या हैं, एक एपिथेलियल सेल हैं जो बोमन कैप्सूल पर पाए जाते हैं, और ये एक इंटरेक्ट मैनर में होते हैं, मतलब एक दूसरे से मिले हुए होते हैं। और इन दोनों के बीच में क्या होती है, कुछ स्पेस होती है, कुछ जगह होती है, जिसको हम बोलते हैं फिल्ट्रेशन स्लाइड, या हम बोल सकते हैं स्लाइड पोर्स, ठीक है।
Blood is filtered so finally through these membranes. ये क्या बोल रहा है कि ब्लड जो है फिल्टर हो जाता है इन मेम्ब्रेन्स के द्वारा। That almost all the constituent of the plasma except protein pass on to the lumen of Bowman capsule. क्या बोल रहा है, प्लाज्मा जो है ना, <clears throat> ये क्या बोल रहा है, ऑलमोस्ट ऑफ द प्लाज्मा जो है एक्सेप्ट प्रोटीन, प्रोटीन को छोड़ के सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, ल्यूमन में पहुंच जाएंगी बोमन कैप्सूल के अंदर। Therefore it is considered as a process of ultra filtration. ठीक है, अब इसको हम क्या कंसीडर कर रहे हैं, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन कंसीडर कर रहे हैं। The amount of the filtrate formed by the kidney per minute is called glomerular filtration rate. मतलब एक मिनट के अंदर कितना फिल्ट्रेट बना रहे हो, कितना तुम छान रहे हो, ठीक है, ब्लड को, उसी को हम बोल रहे हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, या हम बोल सकते हैं G F R. G F R in a healthy individual is approximately one, uh, one twenty five M L per minute. ये क्या बोल रहा है कि जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट है वो एक सौ पच्चीस एम एल पर मिनट है। We know that एक सौ अस्सी लीटर पर डे। अगर हम पर डे की बात करेंगे तो एक सौ अस्सी लीटर पर डे हम क्या कर लेते हैं, फिल्ट्रेट बना लेते हैं, मतलब छान लेते हैं, समझ रहे हो। और अगर हम एक मिनट की बात करेंगे तो वो एक सौ पच्चीस एम एल मिनट, एक सौ पच्चीस एम एल पर मिनट हम क्या करते हैं, फिल्ट्रेट करते हैं। The kidney have built in mechanism for the regulation of glomerular filtration. ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि जो किडनी है वो मैकेनिज्म रेगुलेट करती है फिल्ट्रेशन रेट के ऊपर, ठीक है, मतलब इसको चलाया जाता है। One such efficient mechanism is carried out by juxta. अब ये क्या बोल रहा है कि ये जो मैकेनिज्म है कैरी किसके द्वारा काम कर रही है, जक्स्टा ग्लोमेरुलस एपरेटस के द्वारा, जिसे हम बोलते हैं J G A. J G A is a special sensitive region. J G क्या है, जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस एक सेंसिटिव रीजन है <clears throat> फॉर्म्ड बाय सेलुलर मॉडिफिकेशन, और ये सेल का मॉडिफिकेशन है, ठीक है, in the distal convoluted tubules. और ये कहाँ पे है, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स। तुमने पहली वाली अगर मेरी वीडियो नहीं देखी है तो वो जाके देख लो, वहाँ पे हमने इस पार्ट के बारे में बहुत अच्छे से बात की है। And the efferent arterioles are the location of their contact. और एफरेंट आर्ट्रियोल जो है ना इसके कॉन्टैक्ट में होती है। अ फॉल इन जी एफ आर, क्या हो रहा है, फॉल का मतलब होता है गिरना। G F R glomerular filtration rate can activate J G cells. J G cells क्या बोल रहा है कि ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट जो है वो अगर कम हो रहा है तो जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स को क्या कर देता है, एक्टिवेट कर देता है टू रिलीज रेनिन। क्या रिलीज करे, रेनिन को रिलीज करे। इंपॉर्टेंट चीज़ है, रेनिन हमने दो जगह पढ़ा, एक जगह स्टमक में और एक जगह यहाँ पे, तो रेनिन के स्पेलिंग याद रखना है, ठीक है। Which can stimulate the glomerular blood flow and therefore the G F R back to normal. क्या बोल रहा है, रेनिन हम रिलीज कर देंगे और रेनिन जैसे ही हम रिलीज करेंगे तो वो स्टिमुलेट कर देगा ग्लोमेरुलर, ग्लोमेरुलर ब्लड फ्लो को, और ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट जो है वो वापस से नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। A compression of the volume Of the filtrate formed per day 180 litre. ये क्या बोल रहा है कि जो वॉल्यूम है वो कितना है, 180 लीटर पर डे है, ठीक है। With that of the urine release 1.5 litre, और जो यूरिन जो तुम पेशाब करते हो वो कितना होता है, 1.5 लीटर, डेढ़ लीटर करीब निकालते हो। सजेस्ट दैट नियरली 99% ऑफ द फिल्ट्रेट, जो 99% फिल्ट्रेट है हैज़ टू बी रीएब्जॉर्ब्ड, और वो जो 99% तुम्हारे पास है ना फिल्ट्रेट, उसको हम क्या करा देते हैं, रीएब्जॉर्ब करा देते हैं बाय द रेनल ट्यूब्यूल्स। किसके द्वारा? रेनल ट्यूब्यूल्स के द्वारा 99% फिल्ट्रेट को हम रीएब्जॉर्ब करा देते हैं। लाइक मैं तुम्हारे को एग्जांपल दूँ, तुम्हारे पास एक छन्नी है, तुमने उसमें, अ, शरबत को छाना, ठीक है, तो जब तुम शरबत को छान रहे हो तो सारा का सारा शरबत जो है वो छान रहा है, और 99 मतलब तुमने ये समझ लो कि 180 लीटर छान दिया पूरे दिन में, ठीक है, फिल्ट्रेट बन गया। अब क्या करोगे, अब तुमने देखा कि भाई यार हमारे को तो छान तो बहुत दिया, लेकिन हमारे को चाहिए 1.5 लीटर ही, ठीक है, तो तुम क्या करोगे, जितना बाकी बच रहा है उसके अलावा उसको रीएब्जॉर्ब करा दोगे, ठीक है। तो इसी तरीके से उसको हम वापस से रीएब्जॉर्ब करा देंगे कि हाँ भाई जाओ ब्लड में जाओ, तो वापस से तुम्हारा कोई काम नहीं है अब, ठीक है। तो 1.5 लीटर्स बस हम यूरिन को निकालते हैं और बाकी 99% फिल्ट्रेट को हम क्या करा देते हैं, रीएब्जॉर्ब करा देते हैं, दोबारा से एब्जॉर्ब करा देते हैं, ठीक है। किसके द्वारा? रेनल ट्यूब्यूल्स के द्वारा। This process is called reabsorption, इसी को बोलते हैं रीएब्जॉर्प्शन, दोबारा से किसी भी चीज़ को अवशोषित करा देना, दैट इज कॉल्ड रीएब्जॉर्प्शन, ठीक है। The tubular epithelial cells in different segment, क्या बोल रहा है कि ट्यूबुलर एपिथेलियल सेल्स है वो डिफरेंट सेगमेंट में काम करती है। Nephron perform this either by active और पैसिव मैकेनिज्म, मतलब एक्टिवली भी काम करेंगी और पैसिवली भी काम करेंगी। For example substance like glucose, अगर हम ग्लूकोज की बात करेंगे, amino acid and sodium in the filtrate are reabsorb actively. ये सारे के सारे जो है वो किस तरीके से एब्जॉर्ब होंगे, एक्टिवली एब्जॉर्ब होंगे। याद रख लेना कि, अ, जो तुम, अ, क्या बोलते हैं, जैसे कि हमने शरबत को छान लिया था, अब उसमें मान लो ग्लूकोज आ गई, ठीक है, ग्लूकोज आ गई, नींबू का मतलब कुछ, अ, केमिकल था वो आ गया, तो तुम उसको क्या करोगे, उसको दोबारा से रीएब्जॉर्ब कराने के लिए तुम्हारे को कुछ एनर्जी, अ, इन्वेस्ट करना पड़ेगी, ठीक है। उसी, उसी को हम बोल देते हैं कि अब वहाँ पे एक्टिव काम हो रहा है, क्यों? क्योंकि तुम वहाँ पे ग्लूकोज को दोबारा से भेज रहे हो, ठीक है, रीएब्जॉर्ब करा रहे हो, इसलिए हम बोल रहे हैं यहाँ पे कि यहाँ पे हम एक्टिवली काम करते हैं और यहाँ पे एटीपी खर्च होगी, ठीक है, ग्लूकोज, अमीनो एसिड और सोडियम को रीएब्जॉर्ब कराने में। Where is the nitrogenous waste are absorb, और नाइट्रोजनियस वेस्ट जो है वो एब्जॉर्ब हो जाएंगे बाय द पैसिव ट्रांसपोर्ट। किससे के द्वारा? पैसिव ट्रांसपोर्ट के द्वारा, मतलब कोई भी इसमें एनर्जी वेस्ट नहीं होगी। Reabsorption of water also occur passively. Reabsorption मतलब पानी का जो रीएब्जॉर्प्शन होगा वो पैसिवली हो जाएगा इन द इनिशियल सेगमेंट, और ये बात याद रखना इनिशियल सेगमेंट में होगा ऑफ द नेफ्रॉन, नेफ्रॉन के हिस्से में, ठीक है, नेफ्रॉन के पहले वाले हिस्से में पानी का जो है वो पैसिवली क्या होगा, ट्रांसफ़र हो जाएगा या रीएब्जॉर्प्शन हो जाएगा। <clears throat> During urine formation the tubular cells secrete substance like H plus, K plus and ammonia into the filtrate. क्या बोल रहा है कि जब भी यूरिन का फॉर्मेशन होता है तो ट्यूबुलर सेल्स जो है वो सीक्रेट कर देती है सब्सटेंस को, जैसे कि सब्सटेंस कौन से हो गए, H plus, K plus and ammonia into the filtrate. किसके अंदर, फिल्ट्रेट के अंदर कर रही है, ठीक है, सीक्रेट करिए, डाल दे रही है। Tubular secretion is also an important, tubular secretion भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। Step in urine formation, urine को बनाने में, एज इट हेल्प, और यह मदद करता है इन दी मेंटेनेंस, मेंटेनेंस करने में या बैलेंस करने में of ionic and acidic, uh, balance of the body fluid, ठीक है। यानी कि <clears throat> जो हमारे पास ट्यूबुलर सेल सिक्रेट्स कर रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और वो बहुत ज़्यादा हमारे को हेल्प कर रहे हैं कि आयनिक और एसिडिक को बैलेंस करके रखेंगे बॉडी फ्लूइड के अंदर। ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा तुम्हारे अंदर कमी हो जाए और ऐसा भी ना हो कि बहुत ज़्यादा, अ, ज़्यादती हो जाए एसिड और आयनिक की, ठीक है। तो ये जो है ना हमारे पास ट्यूबुलर सेल्स जो है वो क्या करते हैं, इनको, अ, बैलेंस करके रखते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं function of the tubules. Functions क्या हैं ट्यूब्यूल्स के, तो यहाँ पे देख लो प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं P C T, P for proximal, C for convoluted, T for tubules. P C T is lined by simple cuboidal, ठीक है, ये बात याद रखना, ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम, ठीक है। तो पीसीटी जो है वो लाइन है, उसके अंदर क्या चीज़ पाई जा रही है, simple cuboidal brush border epithelium which increase, जो इंक्रीज करते हैं the surface area of the reabsorption, ठीक है। देखो एक बार हमने पढ़ा था एब्जॉर्प्शन जो इंटेस्टाइन के अंदर होता है विलाई के द्वारा, और विलाई का काम भी यही होता है कि सरफेस एरिया को बढ़ाना। इसी तरीके से simple cuboidal brush border epithelium जो है वो भी सरफेस एरिया को इंक्रीज करते हैं, बढ़ाते हैं। क्यों बढ़ाते हैं कि रीएब्जॉर्प्शन ज़्यादा से ज़्यादा हो जाए, ठीक है। कहीं ऐसा ना हो कि तुमने जो <clears throat> फिल्ट्रेट के अंदर ग्लूकोज और, अ, सोडियम पोटेशियम जो भेज दिए हैं वो ज़्यादा बाहर ना निकल जाए। अगर वो चीज़ ज़्यादा बाहर जाने लगेगी यूरिन के अंदर तो तुम्हें बहुत ज़्यादा वीकनेस आने लगेगी। तो इसलिए हम, अ, सरफेस एरिया को बढ़ा देते हैं और रीअब्जॉर्प्शन जल्दी हो जाता है और बढ़ भी जाता है, ठीक है। Nearly all of the essential nutrients and 70 से 80% ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स, क्या बोल रहा है, 70 से 80% जो है ना इलेक्ट्रोलाइट्स एंड water और रीएब्जॉर्ब। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि 70 से 80% इलेक्ट्रोलाइट्स और पानी जो है वो हम एब्जॉर्ब कर लेते हैं किसके द्वारा, पीसीटी के द्वारा। By this segment PCT also help to maintain pH and ionic balance. ये भी भाई आयनिक और पीएच को क्या करके रखेगा, बैलेंस करके रखेगा। Of the body fluid by selectively secretion, और ये सेक्रेशन कैसे करेगा, सेलेक्टिवली सेक्रेशन करेगा ऑफ हाइड्रोजन्स Ammonia and potassium ions into the filtrate and by absorption of H C O three negative. यहाँ पे क्या बोल रहा है, सिलेक्टिवली सिक्रीशन, मतलब सेलेक्ट करके सिक्रीट करेगा, बाहर निकालेगा। किस किस को बाहर निकालेगा, हाइड्रोजन को, Ammonia को और पोटेशियम को बाहर निकालेगा। And filtrate and by absorption of H C O three negative, और एब्जॉर्ब किस चीज़ को कर लेगा, H C O three negative को एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। हेनले लूप, हेनले लूप क्या होता है ये देख लो, reabsorption is minimum. Henle loop के अंदर रीएब्जॉर्प्शन जो है वो बहुत ही कम होता है। इन इट्स असेंडिंग लिम्ब, कहाँ पे असेंडिंग लिम्ब की बात कर रहा है। However this region play a significant role in the maintenance of high osmolarity medullary interstitial fluid. ये क्या बोल रहा है कि ये जो हमारा हेनले लूप है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है मेंटेन करने के लिए। किस चीज़ को मेंटेन करने के लिए, high osmolarity of medullary interstitial fluid को मेंटेन रखने के लिए, ठीक है। The descending limb of loop of Henle, मतलब हेनले लूप के दो पार्ट्स थे, एक था डिसेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप और दूसरा था असेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप, ठीक है। Henle is a permeable to water, क्या बोल रहा है, जो डिसेंडिंग लिम्ब है हमारे पास, ठीक है, मतलब जो नीचे की तरफ आ रहा है, जैसे कि मैं अगर दिखाऊं ऊपर से हम नीचे की तरफ आ रहे हैं, तो ये जो हो गया वो डिसेंडिंग हो गया, ठीक है, ये जो हो गया वो डिसेंडिंग हो गया। और यहाँ पे क्या बोल रहा है, Henle is permeable to water, ये किसके लिए परमेबल है, water के लिए परमेबल है, ठीक है। But almost impermeable to electrolytes, लेकिन इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए बिल्कुल भी परमेबल नहीं है, यानी कि इम्परमेबल है। This concentrate the filtrate as it move down, और ये नीचे की तरफ जाएगा, ऊपर से नीचे की तरफ जाएगा, ठीक है। The ascending limb is impermeable to water. अब क्या बोल रहा है कि हमारे पास एक लिम्ब, असेंडिंग लिम्ब होता है जो ऊपर की तरफ जाता है, ठीक है, इसलिए हम बोलते हैं उसको असेंडिंग। तो द असेंडिंग लिम्ब मतलब ऊपर की तरफ जान, ऊपर की तरफ जो चीज़ जा रही है उसको हम बोलेंगे असेंडिंग। इज इम्परमेबल, वो कैसा है, इम्परमेबल ऑफ water, पानी के लिए इम्परमेबल है और उसका उल्टा होगा, ठीक है। But also transport of electrolytes, लेकिन इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होते हैं वहाँ पे ट्रांसपोर्ट हो जाते हैं एक्टिवली और पैसिवली, ठीक है। <clears throat> एक्टिवली और पैसिवली इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, ट्रांसपोर्ट हो जाते हैं। Therefore as the concentrated filter filtrate pass upward, अब ये जो फिल्ट्रेट था वो पास होने लगा अपवर्ड की तरफ, it gets diluted due to, diluted का मतलब होता है पतला हो जाना, ठीक है, due to the passage of electrolytes. क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रोलाइट्स जो थे वो हमने क्या करा दिए हैं, रीएब्जॉर्ब करा दिए हैं या भेज दिए हैं, ट्रांसपोर्ट कर दिए हैं। किस तरह कर दिए हमने, हमने कर दिए हैं वसा रेक्टा के अंदर, ठीक है। जैसे कि तुमने अगर स्ट्रक्चर देखा है ये वाला, अभी हम बताएंगे, ठीक है, नीचे स्ट्रक्चर है उसमें देखते हैं। इलेक्ट्रोलाइट्स को हमने पास करा दिया है, जब हमने इलेक्ट्रोलाइट्स को पास करा दिया तो उसमें पानी पानी रह जाएगा, इसलिए वो जो तुम्हारी यूरिन है या जो फिल्ट्रेट है वो कैसा हो जाएगा, डाइल्यूटेड हो जाएगा, ठीक है, टू द मेडुलरी फ्लूइड्स। अब देख लो डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, जिसे हम बोलते हैं D C T, distal convoluted tubule, conditional reabsorption of sodium and water take place in the segment. ये क्या बोल रहा है, कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन होता है, मतलब <clears throat> जब भी कोई कंडीशन आएगी तब रीएब्जॉर्प्शन स्टार्ट होगा इसके अंदर ऑफ सोडियम, सोडियम का एंड water का, ठीक है। अगर कोई ख़ास कंडीशन नहीं आ रही है तो भाई डीसीटी अपना रीएब्जॉर्प्शन नहीं करेगा। जैसे कि मान लो तुम दो तीन दिन राजस्थान में रह रहे हो बिना पानी पिए, तो वहाँ पे डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल जो है वो काम करना स्टार्ट कर देगा, क्योंकि वो कंडीशनल है और सोडियम और पानी को बचा के रखेगा, ठीक है, क्योंकि ऑस्मोलैरिटी को बैलेंस करना है। Take place in the segment. DCT is also capable of reabsorption of HCO3, और इसके अंदर ये भी कैपेसिटी है, ये भी एबिलिटी है कि ये भाई HCO3 को भी, HCO3 negative को भी रीएब्जॉर्ब करेगा and selectively secretion of hydrogen, और सेलेक्ट कर करके हाइड्रोजन को, पोटेशियम को बाहर की तरफ फेंकेगा, ठीक है, ये इसके अंदर खासियत है। And NH3 ammonia to maintain the pH and sodium potassium balance in the blood, ठीक है। ये जो हमारे पास बाकी बच रहे हैं, Ammonia हो गया और सोडियम पोटेशियम जो है ये बैलेंस करके रखेंगे पीएच को मेंटेन बनाने के लिए। और अब हम देख लेते हैं हमारे पास एक खूबसूरत सा डायग्राम आ चुका है जो कि हमें थोड़ा छोटा कर लेना चाहिए। ओके, यहाँ पे देख रहे हो तुम, यहाँ पे लिखा है पीसीटी, ओके, यहाँ पे लिखा है DCT. PCT is a proximal convoluted tubules. ये जो रीज़न है वो किडनी का कॉर्टेक्स वाला रीज़न है, ये वाला, और ये वाला जो रीज़न है वो मेडुला वाला रीज़न है। तो यहाँ पे तुम्हारे को एफरेंट आर्ट्रियोल दिख रही है और इफरेंट आर्ट्रियोल दिख रही है, ओके। और यहाँ पे तुम्हें पहला वाला जो रीज़न दिख रहा है इसको हम बोलते हैं प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स। और तुम यहाँ पे देख लो <clears throat> कि रीएब्जॉर्प्शन किस किस चीज़ों का हो रहा है, वो इन सारी चीज़ों का क्या हो रहा है, रीएब्जॉर्प्शन हो रहा है, ठीक है। और H plus और एन एच थ्री का सिक्रेशन हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। आगे देखो, जैसे ही यहाँ से हमारा फिल्ट्रेट होके नीचे आ जाएगा filtrate, descending limb of loop of Henle, H two O permeable होता है, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, <clears throat> ये ट्रांसपोर्ट हो जाएगा, किस में हो जाएगा, हमारे पास एक वसा रेक्टा आती है, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं कैपिलरी बोलते हैं, ठीक है, उसमें जाके ये क्या पहुंच जाएगा और भाई वो वापस से डाइल्यूटेड हो जाएगा, ठीक है, ब्लड तुम्हारा यहाँ पे ब्लड डाइल्यूटेड रहेगा। और जैसे ही तुम्हारा फिल्ट्रेट यहाँ से ऊपर की तरफ जाने लगेगा तो यहाँ पे दो सेगमेंट देखने को मिल रहे हैं हमारे को, थिन सेगमेंट और दूसरा है थिक सेगमेंट। तो थिन सेगमेंट में जब जाएगा तो यहाँ पे जो भी चीज़ वो सिक्रीट करेगा या रीअब्जॉर्ब करेगा तो वो पैसिवली हो जाएगा, ठीक है। और जैसे ही वो थिक वाले में जाएगा तो वहाँ पे क्या होगा, ट्रांसपोर्ट एन ए सी एल का अगर मान लो करा रहे हैं हम, तो वहाँ पे तुम्हारे को एक्टिवली करना पड़ेगा और वहाँ पे एनर्जी का इन्वेस्ट होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये थिक है, मोटी है, मोटी दीवार से भाई तुम, अ, किसी भी चीज़ को ट्रांसपोर्ट नहीं कर सकते ईजिली तरीके से, तो वहाँ पे तुम्हारे को एनर्जी थोड़ी इन्वेस्ट करना पड़ेगी। अगर हम बात करें डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स की, तो यहाँ पे तुम देख लो, यहाँ पे N A C L, H two O, H C O three negative का हम क्या करते हैं, रीएब्जॉर्प्शन कर लेते हैं, और वो भी कंडीशनल पे रीएब्जॉर्प्शन करते हैं। जैसे कि तुम राजस्थान में रह रहे हो, तीन चार दिन से पानी नहीं पिया, तब ये सारी चीज़ें रीएब्जॉर्ब होने लगेंगी और पकड़ पकड़ के, पकड़ पकड़ के पोटेशियम और हाइड्रोजन को बाहर फेंका जाएगा, ठीक है। बाकी हमारे पास ये कलेक्टिंग, कलेक्टिंग डक्ट आती है जो हर नेफ्रॉन से कनेक्ट हो जाती है, और इसमें तुम्हारा जो फिल्ट्रेट या हम बोल सकते हैं यूरिन जो आ रहा है वो यहाँ से होता हुआ बाहर निकल जाता है। और यहाँ पे तुम्हारे को एक चीज़ और देखने को मिलती होगी कि ये urea है और ये water है, ठीक है। तो ये अब यहाँ देखते हैं हम, ये urea जो है ना ये इधर इसलिए जा रही है कि ये ऑस्मोलेटरी को बैलेंस करके रखे। नेफ्रॉन की अगर बैलेंस जो है ना वो गड़बड़ हो जाती तो दिक्कत हो जाती, तो इसलिए हम थोड़ी सी urea को ट्रांसपोर्ट करते हैं, अ, कलेक्टिंग डक्ट से हेनले लूप की तरफ कि वो उस चीज़ को बैलेंस करके रखे, ठीक है। आगे देखते हैं collecting duct, this long duct extend from the cortex. ये जो, अ, डक्ट है कहाँ से आ रही है, कॉर्टेक्स से आ रही है, of the kidney, of the inner part of the medulla, अंदर की तरफ मेडुला में जा रही है। Large amount of water could be reabsorb, ठीक है, बहुत ज़्यादा पानी जो है उसको हम रीएब्जॉर्ब कर रहे हैं from this region to produce a concentrated urine. अब हमने पानी को क्या कर लिया, रीएब्जॉर्ब कर लिया, तो तुम्हारी जो यूरिन है वो कैसी हो जाएगी, कंसंट्रेटेड हो जाएगी, गाढ़ी हो जाएगी। This segment also passage of small amount of urea into the medullary interstitium to keep the osmolarity. देखो ये क्या बोल रहा है कि ये जो रीजन है, अ, मतलब कलेक्टिंग डक्ट जो है वो स्मॉल अमाउंट में urea को क्या करेगी, ट्रांसपोर्ट करेगी, पासेज करेगी, कौन से रीजन में, मेडुलरी इंटरस्टिशियम रीजन में, इस रीजन में, ठीक है। It also help a role in the maintenance of pH, और ये भी हेल्प करता है पीएच को मेंटेन करने में, आयनिक बैलेंस करने में, बाय द सेलेक्टिवली सेक्रेशन, और सेलेक्टिवली सेक्रेशन करेगा किसका, H plus and potassium ions का, ठीक है। सेलेक्ट करेगा तो इसका मतलब समझ लो यहाँ पे एक्टिवली काम हो रहा है, okay. Mechanism of concentration of the filtrate, मतलब किस तरीके से मैकेनिज्म होता है, किस तरीके से इसके अंदर काम होता है फिल्ट्रेट को कंसंट्रेशन बनाने के लिए, गाढ़ा बनाने के लिए, ठीक है। Mammals have the ability, mammals के अंदर एबिलिटी है to produce a concentrated urine, उनके अंदर इतनी क्षमता है कि वो अपनी यूरिन कैसी बनाए, कंसंट्रेटेड बनाए, गाढ़ी बनाए। The Henle loop and vasa recta play a significant role in this. यहाँ पे क्या बोल रहा है कि हेनले लूप, ओके, और हमारे पास है वसा रेक्टा, ठीक है, play a significant role in this. यहाँ पे एक ये बहुत ही अच्छा काम, अ, मतलब निभाते हैं। The flow of filtrate in two limb of Henle loop is in opposite direction. यहाँ पे क्या बोल रहा है कि देखो जो फिल्ट्रेट है वो फ्लो करेगा, बहेगा दो ऑपोजिट डायरेक्शन वे में, ठीक है, एक नीचे की तरफ तो एक ऊपर की तरफ। जैसे कि यहाँ पे देखो तुम्हें दिखता होगा कि अगर यहाँ पे फिल्ट्रेशन जो आ रहा है एक नीचे की तरफ आ रहा है हेनले लूप में और एक ऊपर की तरफ जा रहा है, तो ये वही बोल रहा है कि ये जो है वो दो डायरेक्शन में वर्क कर रहा है, ठीक है। टू लिम्ब ऑफ फ्लो, यहाँ पे बोल रहा है ना flow of filtrate in two limbs, दो लिम्स के अंदर इस अपोजिट डायरेक्शन में, और दोनों के दोनों अपोजिट डायरेक्शन में होंगे, and thus form a counter current, और इसी को हम बोल रहे हैं काउंटर करंट, मतलब एक दूसरे के अपोजिट जाना ही काउंटर कहलाता है। जैसे कि पुलिस वाला चोर को मार देता है या, अ, बंदूक से मारता है तो उसे हम बोलते हैं कि काउंटर कर दिया उसने, तो उसका मतलब यही है कि वो जो चोर था वो पुलिस के अपोजिट जा रहा था, तभी तो उसने, अ, बंदूक चला दी, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे आई है, काउंटर करंट का मतलब होता है अपोजिट जाना, ठीक है। The flow of blood through the two limb of vasa recta. अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि वसा रेक्टा भी जो है ना वो दो होते हैं, Also in counter current pattern, और वो भी कैसे होंगे, मैं कैसे पैटर्न में होंगे, काउंटर करंट पैटर्न में होंगे, ठीक है। The approximately between the Henle loop and vasa recta as well as the counter current in them help in maintaining and increasing. अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि ये जो हमारे पास <clears throat> दो चीज़ें हैं हेनले लूप के और वसा रेक्टा के बीच में, क्या है, काउंटर करंट चल रहा है। देखो एक तो हमारे पास हेनले लूप में नेफ्रॉन देखता हूँ कहाँ गया नेफ्रॉन, ओके ये नेफ्रॉन आ गया है। नेफ्रॉन में देखो तुम ध्यान से कि तुम्हारे पास एक डिसेंडिंग लिम्ब है, ओके, और एक है असेंडिंग लिम्ब, ठीक है। एक तो इन दोनों के बीच में अपोजिट हो रहा है कि एक नीचे आ रहा है तो एक ऊपर जा रहा है। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे वसा रेक्टा की बात करूँगा तो वसा रेक्टा भी एक दूसरे से अपोजिट है। मान लो वसा रेक्टा में ऊपर की तरफ ब्लड जा रहा है, ठीक है, और इस साइड की जो वसा रेक्टा है वो नीचे की तरफ ब्लड आ रहा है। तो यहाँ पे तुम्हें कुछ दिख रहा है कि ये <clears throat> जो हमारे पास हेनले लूप है, <clears throat> जो हमारे पास हेनले लूप है ना, वो एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। इसी तरीके से वसा रिएक्टा भी एक दूसरे के अपोजिट जा रहे हैं, ठीक है। और साथ ही साथ तुम एक चीज़ और नोटिस करोगे तो यहाँ पे देखो कि <clears throat> ये वाला जो हमारे पास आ, क्या बोलते हैं, आ, हमारे पास वसा रेक्टा है, ये वाला वसा रेक्टा है और ये वाला हेनले लूप है, तो ये एक दूसरे के अपोजिट में जा रहे हैं। मतलब तीन चीज़ें हो रही, काउंटर काउंटर करंट मैकेनिज्म जो है वो तीन तरीके से हो रहा है। देख लो, एक इन दोनों के बीच में हो रहा है, ठीक है, अपोजिट एक हो गया, और एक इन दोनों के बीच में हो रहा है, दो हो गए, दो हो गए, और तीसरा इन दोनों के बीच में हो रहा है। क्या बोलते हो, अरे क्या बोलते हो भाई, हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हो रहा है ना। तो यहाँ पे हमारे पास तीन काउंटर करंट मैकेनिज्म चलते हैं, ठीक है। और ये जो मैकेनिज्म है ये क्या करते हैं, इस ऑस्मोलेटरी को बैलेंस करके रखते हैं। ओके, मेरा हाईलाइटर आ गया है, ओके ठीक है। तो ये तीनों के तीनों क्या कर रहे हैं, मेंटेन कर रहे हैं increasing osmolarity towards inner medullary interstitium. तीनों के तीनों जो है वो ऑस्मोलेटरी को मेंटेन करके रखते हैं। We know that from 300 milli osmomole per litre, याद रख लेना जो मैं बोल रहा हूँ इतना लंबा नाम, 300 मिली ऑस्मोमोल पर मिनट पर लीटर। अगर ये जो है ना वो गड़बड़ कर देते हैं क्या वो, मतलब एनसीईआरटी वाले क्वेश्चन जब आते हैं तो मिली को हटा देंगे, ऑस्मो लिख देंगे, या लीटर जो अपॉन में लीटर है इसको हटा देंगे, तो गलत हो जाएगी यूनिट, ठीक है। तो इसका ध्यान रखना। In the cortex to about 1200 milli osmole per litre in the inner medulla, medulla के अंदर, ठीक है। This gradient is mainly caused by NaCl and urea. क्या बोल रहा है, ये कॉज क्या करता है, NaCl और urea को। NaCl is transported by the ascending limb, NaCl जो है वो ट्रांसपोर्ट हो जाता है असेंडिंग लिम्ब के द्वारा of Henle loop which is exchange with the descending vasa recta. और किसके साथ एक्सचेंज कर जाएगा, वसा रिएक्टा के साथ एक्सचेंज कर जाएगा। तुम्हारे को कुछ समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? देखो क्या बोलना चाह रहा है, ये बोलना चाह रहा है कि असेंडिंग लिम्ब है। कैसा लिम्ब है भाई, असेंडिंग लिम्ब है, जो मैं ब्लू कलर से कर रहा हूँ। ओके, ये रेड ले लेते हैं।
फिर इसने क्या बोला, <clears throat> is exchange with the descending loop of Henle. क्या बोल रहा है, डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले। कहाँ गया हमारे पास, descending limb of vasa recta, sorry descending limb of vasa recta. Vasa recta कैसा है, डिसेंडिंग है, ठीक है। यहाँ पे ये एक्सचेंज करेंगे, समझ लो बात ध्यान से, ये क्या करेंगे, एक्सचेंज करेंगे। किस चीज़ का एक्सचेंज करेंगे, NaCl and urea का, sorry NaCl is transported, NaCl का, बात समझ रहे हो, NaCl का क्या करेंगे, ये एक्सचेंज करेंगे भाई, कहेंगे यहाँ पे NaCl ज़्यादा, ये तुम ले लो। समझ में आ रहा है तुम्हारे को। <clears throat> आगे देखें, NaCl is returned into the interstitium by the ascending portion, ठीक है, of vasa recta. Ascending portion से vasa recta में पहुंच जाएगी। Similarly small amount of urea enter the thin segment of the ascending limb of, uh, Henle loop. यहाँ पे क्या बोल रहा है कि ascending limb of Henle loop में जो हमारा थिन वाला सेगमेंट था ना, which is transported back to the interstitium by the collecting tubule, और बाकी जो था वो तुम्हारा कहाँ पहुँच जाएगा, कलेक्टिंग ट्यूब्यूल में पहुँच जाएगा। द अबव डिस्क्राइब्ड, अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि हमने ऊपर डिस्क्राइब कर दिया है transport of substance facilitated by the special arrangement of Henle loop and the vasa recta is called counter current mechanism. वो बोल रहे हैं कि जिस तरीके का वो अरेंजमेंट है, एक दूसरे के उल्टे चल रहे हैं, उसी उल्टे चलने को ही हमने एक नाम दे दिया है। क्या नाम दिया है उसको, काउंटर करंट मैकेनिज्म हमने उसको नाम दिया, ठीक है। This mechanism helps to maintain a concentration gradient. ये क्या बोल रहा है कि ये जो मैकेनिज्म है वो मेंटेन करता है किस चीज़ को, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट को, ठीक है, कि गाढ़ापन मेंटेन बना रहे, कहीं ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा पतला यूरिन निकल रहा है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा निकल रहा है, उस चीज़ को मेंटेन बना के रखता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो तुम, यह है 300 ऑस्मोमोल। तो ये क्वेश्चन आ जाता है कि 300 ऑस्मोमोल कहाँ पे होता है, तो वो होता है कॉर्टेक्स रीजन में, और वसा रेक्टा वाले रीजन में यानी कि मेडुलरी, मेडुलरी रीजन में होता है 1200 मिली ऑस्मोमोल, अ, पर लीटर, ठीक है। मिली ऑस्मो, देखो यहाँ पे लिखा है मिली ऑस्मोमोल पर लीटर, ठीक है। तो याद रखना इनर मेडुला रीजन ये है, और ये आउटर मेडुला है, और ये है कॉर्टेक्स रीजन, ठीक है। बाकी ये डायग्राम देख लेना अच्छे से। In the medullary interstitium, presence of such interstitial gradients help in easy passage of water from collecting tubule through concentrating filtrate urine. ये यहाँ पे क्या बोल रहा है कि <clears throat> यहाँ पे ग्रेडियंट होते हैं जो इजी से आसानी से पास करा देते हैं, किसको पास करा देते हैं, water को, from collecting tubules, collecting tubules के द्वारा, thereby concentrating the filtrate urine, और भाई वो कंसंट्रेटिंग यूरिन बन जाता है। वो फिल्ट्रेट जो है वो एक्चुअल में क्या बन जाता है, यूरिन बन जाता है। अब फिल्ट्रेट किसमें बदल गया है, यूरिन में बदल गया। वो कब बदला है, जब कलेक्टिंग डक्ट में आ गया। Human kidney can produce urine nearly 4 times concentrated than the initial filtrate formed. ये क्या बोल रहा है कि ह्यूमंस की जो किडनी है वो बना सकती हैं, प्रोड्यूस कर सकती हैं यूरिन को नियरली मतलब लगभग फोर टाइम्स, चार टाइम कंसंट्रेटेड गाड़ी बनाएंगी then the initial filtrate formed. मतलब इनिशियल मतलब प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स में जो तुम्हारा फिल्ट्रेशन बना था यानी कि फिल्ट्रेट हुआ था, तो वो जो फिल्ट्रेट था उसके चार गुना, उसके चार गुना भाई कंसंट्रेटेड होता है, मतलब वो फिल्ट्रेट बहुत ही ज़्यादा पतला होगा, उसको चार गुना कर लो तब जाके तुम्हारा यूरिन बनता है, ठीक है। ओके, आगे देखते हैं रेगुलेशन ऑफ किडनी फंक्शन, मतलब किस तरीके से हमारी, अ, जो किडनी है वो रेगुलेट होती है और किस तरीके से वो काम करती है। The functioning of kidney is efficiently monitored and regulated by hormonal feedback. ये क्या बोल रहा है कि जो हमारी किडनी है वो फंक्शन कर रही है, मॉनिटर कर रही है, चल रही है, regulated by the hormonal, hormonal feedback के द्वारा, ठीक है, मतलब हार्मोन्स निकल रहे हैं उसी के द्वारा वो चीज़ चल रही है। इन्वॉल्विंग द हाइपोथैलेमस, इसके अंदर जो इन्वॉल्व कर रहा है वो है hypothalamus, juxtaglomerular apparatus and the certain extent the heart, और इसमें थोड़ा हार्ट भी आ रहा है, ठीक है। Osmo receptor is the body are activated, ये क्या बोल रहा है, ऑस्मो रिसेप्टर्स होते हैं हमारे बॉडी के अंदर, आर एक्टिवेटेड जो कि एक्टिवेट हो जाते हैं by changes in blood volume, जैसे ब्लड वॉल्यूम के अंदर चेंजेस होगा उसी तरीके से तुम्हारे ऑस्मो रिसेप्टर के अंदर भी चेंजेस हो जाएगा और वो एक्टिवेट हो जाएंगे, ठीक है। Body fluid volume and ionic concentration, और क्या बोल रहा है, बॉडी फ्लूइड जो है उसका वॉल्यूम में चेंजेस हो रहा है और आयनिक कंसंट्रेशन में चेंजेस होगा, ठीक है। And excessive loss of fluid, अगर ज़्यादा मात्रा में फ्लूइड का निकल रहा है, लॉस हो रहा है फ्रॉम द बॉडी, बॉडी से, कैन एक्टिवेट दीज रिसेप्टर्स, ठीक है, receptors which stimulate the hypothalamus. जैसे कि मान लो तुम्हारा बहुत ज़्यादा खून निकल गया या बहुत ज़्यादा चोट लग गई तुम्हारे को और तुम्हारा फ्लूइड बहुत ज़्यादा बाहर निकल रहा है, तो उस टाइम पे ये जो रिसेप्टर्स हैं वो क्या हो जाएंगे, स्टिमुलेट हो जाएंगे, हाइपोथैलेमस स्टिमुलेट हो जाएगा, ठीक है। हाइपोथैलेमस जैसे ही स्टिमुलेट होगा to release anti diuretic hormones, जैसे ही हाइपोथैलेमस स्टिमुलेट हो जाएगा, जग जाएगा, उसी टाइम क्या होगा, एक हार्मोन को वो रिलीज कर देगा जिसका नाम है एंटी डायूरेटिक हार्मोन, जिसे हम बोलते हैं ए डी एच और वसाप्रेसिन, या हम बोल सकते हैं वसाप्रेसिन, ठीक है। From the neuro, neuro, neurohypophysis, किसके द्वारा हो रहा है, neurohypophysis. A D H facilitates water reabsorption from later parts of the tubule. क्या बोल रहा है कि ए डी एच जो है वो फैसिलिटेट होता है water का रीएब्जॉर्प्शन कराने में, ठीक है, from later parts of the tubule, जो बचे हुए पार्ट है उसमें से, देयर बाय प्रिवेंटिंग डायूरेसिस, और ये जो है ना रोकता है डायूरेसिस को, मतलब ज़्यादा पेशाब नहीं आए इसको भी रोकेगा, डायूरेसिस बना देता है। मतलब हाइपोथैलेमस अगर वर्क कर रहा है और एडीएच जो है ना वो ऑन हो गया है तो डायूरेसिस हो जाएगा तुम्हारे को, ठीक है, urea का कम बनना, that is called diuresis. And increase in body fluid volume और can switch off the osmo receptor, और ऑस्मो रिसेप्टर को ऑफ कर देगा, and suppress the ADH release, और एडीएच क्या हो जाएगा, कम निकलेगा। कब कम निकल रहा है, जब इंक्रीज हो जाएगा बॉडी फ्लूइड, ठीक है, यानी कि बॉडी फ्लूइड मेंटेन हो जाएगा तुम्हारी बॉडी के अंदर, तब ये जो है ना ऑस्मो रिसेप्टर जो है वो बंद हो जाएंगे, एडीएच रिलीज जो है ना वो भाई दब जाएगा, कम हो जाएगा, टू कंप्लीट द फीडबैक, और ये भाई पूरा का पूरा फीडबैक मिला जाएगा। ADH can also affect the kidney, ADH जो है वो अफेक्ट करता है किडनी पे, किडनी के काम पे, by the constrictory effect on the blood vessels. जो क्या करेगा, तुम्हारी ब्लड वेसल्स होती है, तुम्हारी जो ब्लड वेसल्स नालियाँ हैं उनको क्या कर देगा अफेक्ट, मतलब उनको मतलब पतला कर देगा, समझ लो, ठीक है, दबा देगा। This cause an increase in blood pressure, जिससे कि क्या हो जाएगा, ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। जिस तरीके से तुमने पाइप का मुंह दबाया होगा पानी भरते टाइम, तो उस टाइम क्या होता है, पाइप की जो वॉल्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा, अ, प्रेशर में आ जाती हैं और जो फ्लो होता है वो बहुत ज़्यादा तेज़ होने लगता है। तो वही चीज़ यहाँ पे बता रहा है कि इंक्रीज़ हो जाएगा blood pressure, and increase in blood pressure can increase the glomerular blood, blood flow. ये क्या बोल रहा है, जैसे ही तुम्हारा ब्लड प्रेशर इंक्रीज होगा वैसे ही तुम्हारा ग्लोमेरुलर ब्लड फ्लो भी क्या होने लगेगा, इंक्रीज होने लगेगा, एंड देयर और ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट भी बढ़ जाएगा, ठीक है, और साथ ही साथ ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट भी क्या होगा, बढ़ने लगेगा, ठीक है। आगे देखो, the juxta glomerular apparatus plays a complex regulatory role. ये क्या बोल रहा है, जो हमारे पास जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस है वो एक, अ, अच्छा रोल प्ले करता है। A fall in glomerular blood flow, glomerular blood pressure G F R. ये क्या बोल रहा है, a fall glomerular blood flow, मतलब ग्लोमेरुलर ब्लड फ्लो जो है अगर गिर रहा है, या हम बोल सकते हैं ग्लोमेरुलर ब्लड प्रेशर गिर रहा है, या जी एफ आर यानी कि ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट गिर रहा है, can activate J G cells, ठीक है, जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स को एक्टिवेट कर देगा टू रिलीज, रिलीज करे किसको, रेनिन को, ठीक है, रेनिन की आ, वो देख लेना, स्पेलिंग देख लेना, ठीक है, विच कन्वर्ट्स एंटियो, क्या लिखा है, एंजियोटेंसिनोजन। अभी क्या बोल रहा है कि रेनिन जो है वो कन्वर्ट कर देगा एंजियोटेंसिनोजन को ब्लड इनटू एंजियोटेंसिन वन में, ठीक है, मतलब यहाँ पे देख लो एंजियोटेंसिन वन को किसमें बदल देगा, एंजियोटेंसिन सेकेंड में बदल देगा, बदल देगा। मतलब एंजियोटेंसिनोजन जो है वो क्या करेगा, एंजियोटेंसिन फर्स्ट को किस में बदल देगा, एंजियोटेंसिन सेकेंड में बदल देगा। Angiotensin second being a powerful, ये एक बहुत शक्तिशाली वसा वसोकॉन्स्ट्रिक्टर है, मतलब तुम्हारी जो वेन्स हैं, ब्लड वेसल्स हैं, उनको बहुत ज़ोर से दबाएगा, ठीक है।
Increase the glomerular blood pressure, और ग्लोमेरुलर ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा and thereby glomerular filtration rate भी बढ़ जाएगा। एंजियोटेंसिन सेकेंड आल्सो एक्टिवेट, और साथ ही साथ ये एक्टिवेट कर देगा एड्रेनल कॉर्टेक्स को टू रिलीज एल्डोस्टेरोन। मतलब देख रहे हो एंजियोटेंसिन फर्स्ट जो था वो बहुत ही भी आराम से सो रहा था, चिल मार रहा था, लेकिन एंजियोटेंसिनोजन जैसे ही आएगा तो एंजियोटेंसिन जो है वो सेकेंड में बदल जाएगा, और जैसे ही वो सेकेंड में बदल गया तो उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगी और वो क्या करेगा, बहुत ही शक्तिशाली और बहुत ही ज़्यादा ताकत से क्या करेगा, तुम्हारे ब्लड वेसल्स को दबाएगा, जिससे कि ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ एक्टिवेट कर देगा एड्रेनल कॉर्टेक्स को, जो क्या करेगी, एल्डोस्टेरोन को रिलीज करेगी, ठीक है। एल्डोस्टेरोन कॉजेज रीएब्जॉर्प्शन, एल्डोस्टेरोन क्या करेगा, रीएब्जॉर्प्शन स्टार्ट कर देगा Na plus सोडियम को एंड water को, कि भाई बहुत ज़्यादा, अ, पानी को और सोडियम को रीएब्जॉर्ब करो, क्योंकि इसने पानी नहीं पिया, इसका ब्लड प्रेशर गिर रहा था, इसलिए हमने ऐसी हरकत करी है। From the distal part, distal parts के अंदर ऑफ द ट्यूब्यूल, ट्यूब्यूल्स में this also lead to increase in blood pressure, ये भी क्या करेगा, increase in blood pressure and G F R, ये भी भाई ब्लड प्रेशर को बढ़ा देगा और ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को बढ़ा देगा। क्यों बढ़ा रहा है, क्योंकि भाई एंजियोटेंसिन ने इसको उठाया है, ठीक है। This complex mechanism is generally known as renin angiotensino, oh, sorry, renin angiotensin mechanism. इस, इसको हम क्या बोलते हैं, रेनिन एंजियोटेंसिन बोलते हैं। And increase in blood flow to the atria. अब ये क्या हो रहा है, जब भी ब्लड फ्लो जो है ना वो आप बढ़ जाता है, तुम्हारा ब्लड का बहना जब भी बढ़ जाएगा तो atria of the heart, heart का एक चैम्बर है जिसे हम बोलते हैं atria, can cause the release of atrial natriuretic factor. क्या बोल रहा है कि जो आर्ट्रिया है वो रिलीज करने लगेगा एक, अ, फैक्टर को जिसे हम बोलते हैं आर्ट्रियल नेट्रीयूरेटिक फैक्टर, ठीक है। A N F can cause vasodilation. वो क्या करेगा, जो तुम्हारी ब्लड वेसल्स थी ना, जो तुम्हारे पाइप था जिसको तुमने दबा रखा था बहुत ज़्यादा जोर से, उसको क्या करेगा, डाइल्यूट कर देगा, उसका मुंह बड़ा करेगा, ठीक है। डाइल्यूश-, डायलेशन ऑफ ब्लड वेसल्स, ठीक है, ये वही बोल रहा है कि उसको बड़ा कर देगा एंड देयर बाय डिक्रीज, उसकी वजह से क्या होने लगेगा, डिक्रीज होने लगेगा the blood pressure, blood pressure कम होने लगेगा। A N F mechanism therefore act as a check on the renin angiotensin mechanism, ठीक है। और वो क्या करेगा, एक्ट करेगा किसके ऊपर, रेनिन एंजियोटेंसिन के ऊपर, पूरी मैकेनिज्म के ऊपर ए एन एफ जाके क्या करेगा, एक्ट कर देगा भाई, समझ रहे हो, सारा का सारा ब्लड प्रेशर लो कर देगा, तो तुम्हारा जो हार्ट है वो बिल्कुल नॉर्मल स्टेज में आ जाएगा और फिर तुम्हारा ब्लड फ्लो नॉर्मल हो जाएगा।
Urine formed by the nephron, urine जो है वो कहाँ पे बनी है, नेफ्रॉन में बनी है, ठीक है। Is ultimately carried to the urinary bladder. अब कहाँ पे हम कैरी करके ले जाएंगे, यूरिनरी ब्लैडर में, मतलब पेशाब की थैली में हम यूरिन को ले जाएंगे कि वहाँ पे जाके तुम्हें स्टोर होना है, ठीक है। वेयर इट इज़ स्टोर, जहाँ पे वो स्टोर होगी, टिल अ वॉल्यूम
Voluntary signal is given by the central nervous system. क्या बोल रहा है यहाँ पे कि जब तक हम वॉलेंट्री सिग्नल नहीं देंगे तब तक वो स्टोर रहेगी, ठीक है। यहाँ पे बोल रहा है central nervous system C N S, this signal is initiated by the stretching of the urinary bladder. Stretching का मतलब होता है जब भी उसके अंदर खिंचावपन पैदा होगा ना तुम्हारे ब्लैडर के अंदर, तब हमारे को फील होगा, ठीक है। As it gets filled with urine, और जो तुम्हारा यूरिनरी ब्लैडर है वो भर जाएगा यूरिन से। इन रिस्पॉन्स, उसके रिस्पॉन्स में हम क्या बोलेंगे, the stretchers receptors on the wall of the bladder, मतलब जो ब्लैडर की वॉल है उधर क्या होते हैं, एक रिसेप्टर लगे होते हैं जिनको हम बोलते हैं स्ट्रेचर रिसेप्टर, ठीक है। Of the bladder send signal, वो सिग्नल भेजते हैं to the C N S, central nervous system को। The C N S passes on motor messages, अब सी एन एस क्या करेगा, मोटर के द्वारा मैसेजेस को भेजेगा। To initiate the contraction of smooth muscles, की कॉन्ट्रैक्ट करें कौन सी muscles, smooth muscles of the bladder, bladder की, and stimulate and semi and simultaneously relaxation of the urethral sphincter. ये क्या बोल रहा है, जैसे ही तुम्हारे स्मूथ मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेगी उसी के साथ साथ रिलैक्सेशन होने लगेगा किसमें, यूरिथ्रल स्फिंक्टर में, ठीक है। Causing the release of urine, उससे क्या होगा, यूरिन जो है ना वो बाहर की तरफ आना स्टार्ट हो जाएगी। The process of release of urine is called micturition. Micturition का मतलब यही है कि जो तुम्हारी यूरिन है अगर वो रिलीज हो रही है, बाहर की तरफ आ रही है, उसी को हम मिक्चुरेशन बोलते हैं, ठीक है। And the neural mechanism causing it is called the micturition reflex, और इस मैकेनिज्म को हम बोलते हैं मिक्चुरेशन रिफ्लेक्स, ठीक है। An adult human excrete on an average एक से लेके डेढ़ litres of urine per day, मतलब एक दिन में हम कितने लीटर यूरिन को बाहर निकालते हैं, ठीक है, वो एक से लेके डेढ़ लीटर, ठीक है। The urine formed is a light yellow, urine कैसी होती है, light yellow coloured watery fluid होता है, विच इज स्लाइटली एसिडिक और पीएच 6.0, ठीक है। पीएच क्या होता है इसका, 6.0। ये लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, कभी-कभी क्वेश्चन आ सकता है कि यूरिन का कलर किस तरीके का होता है, ठीक है, या उसका पीएच क्या होता है, तो ये हमें पता होना चाहिए। जैसे कि अब तुमने माउथ का पीएच पढ़ा है, स्टमक का, इंटेस्टाइन का, इसी तरीके से अपना, आ, यूरिन का भी पीएच होता है जो लगभग 6 होता है, ठीक है। एंड हैज़ कैरेक्टरिस्टिक्स ऑर्डर, इसकी एक अलग अजीब सी स्मेल होती है। On average 25 to 30 gram of urea, मतलब जो इसके अंदर urea प्रेजेंट होगा, देखो यूरिन और urea अलग अलग है। Urea जो है यूरिन के अंदर प्रेजेंट होता है, वो कितना होता है, बच-, 25 से 30 ग्राम। जैसे कि अपना बोलते हैं ब्लड, तो ब्लड के अंदर हीमोग्लोबिन कितना प्रेजेंट है, तो उसी की तरह से जैसे हीमोग्लोबिन होता है ना, अ, 12 से 15 या 15-16 ग्राम होता है अप्रॉक्सीमेटली, तो वही चीज़ है कि यूरिन के अंदर कितना urea है, तो वो 25 से 30 ग्राम urea है। Is excreted out per day, मतलब इतना एक दिन में निकालते हैं हम। Various condition can affect the characteristics of urine. अभी क्या बोल रहा है कि अलग-अलग कंडीशन जो है ना वो अफेक्ट करते हैं कैरेक्टर ऑफ यूरिन के ऊपर, मतलब किस तरीके की यूरिन बनेगी।
Analysis of urine help in clinical diagnosis. ये क्या बोल रहा है, एनालिसिस हम करेंगे यूरिन का, ठीक है, यूरिन को देखेंगे और उससे हमें मदद मिलेगी किसमें, क्लिनिकल डायग्नोसिस की। इसको क्या दिक्कत आ रही है, मतलब अगर तुम यूरिन को देख रहे हो तो तुम बता सकते हो कि इस पेशेंट को ये दिक्कत आ रही है। Of many metabolic dis disorders as well as malfunctioning of the kidney, और इससे ये भी पता लग जाए कि तुम्हारी किडनी जो है वो प्रॉपरली वर्क कर रही है या नहीं कर रही है, ठीक है। For example presence of glucose, अगर मान लो ग्लूकोज प्रेजेंट है, ठीक है, किसके अंदर, यूरिन के अंदर, तो हम बोलेंगे ग्लाइकोस ग्लाइकोसूरिया, ठीक है। यूरिन प्रेजेंट हो, यूरिन के अंदर ग्लूकोज जब प्रेजेंट होगा तो हम हम बोलेंगे ग्लाइकोसूरिया। एंड कीटोन्स बॉडीज, अगर कीटोन बॉडीज प्रेजेंट है तुम्हारे यूरिन के अंदर तो हम बोलेंगे हम बोलेंगे कीटोन कीटोन urea, ओके। देख लो ग्लूकोज अगर प्रेजेंट होगा तो ग्लाइकोसूरिया, और अगर कीटोन बॉडीज प्रेजेंट है तुम्हारे यूरी यूरिन के अंदर तो हम बोलेंगे कीटो urea, ठीक है, कीटोन urea इन यूरिन और in indicative of diabetes mellitus. इससे ये इंडिकेट क्या करती है, डायबिटीज मेलाइटिस को इंडिकेट्स करती है। Role of other organ in excretion, अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जो और भी ऑर्गन्स हैं वो एक्सक्रीशन में किस तरीके से वर्क करते हैं, ठीक है। Other than the kidney, lungs, liver and skin also help in the elimination of excretory waste. Excretory waste में कौन कौन सी चीज़ें काम आती है, जैसे कि किडनी आ गई, लंग्स हो गया हमारे पास, लिवर हो गया एंड स्किन। ये ये जो चीज़ उन्होंने बताई है ये सारी की सारी चीज़ें एलिमिनेट करती हैं और एक्सक्रीटरी वेस्ट को बाहर निकालती हैं, ठीक है। Our lungs remove large amount of C O two, अपने जो लंग्स है ना वो रिमूव करते हैं large amount of C O two, ठीक है, बहुत ज़्यादा मात्रा में carbon dioxide को बाहर निकालते हैं। अप्रॉक्सीमेटली 200 एम एल पर मिनट, मतलब एक मिनट के अंदर तुम 200 एम एल carbon dioxide को बाहर निकालते हो लंग्स के द्वारा, ठीक है। And also significant quantities of water every day, और कुछ मात्रा में, ठीक है, हम पानी को भी क्या करते हैं, रिमूव करते हैं। Liver the largest gland, liver जो है वो कैसी ग्लैंड है, एक लार्जेस्ट ग्लैंड है, सबसे बड़ी ग्लैंड है इन आवर बॉडी, हमारी बॉडी के अंदर। सीक्रेट्स बाइल, जो क्या करती है, सीक्रेट करती है बाइल को, कंटेनिंग सब्सटेंस लाइक बिलीरुबिन और biliverdin, cholesterol, degraded steroid hormones, vitamins and drugs. तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जो हमारा लिवर है, लिवर क्या सिक्रेट करता है, बाइल को सिक्रेट करता है, और बाइल किस चीज़ से मिलके बना है, तो उसके अंदर हमारे पास bilirubin, biliverdin, cholesterol, degraded steroid hormones, vitamins and drugs उसके अंदर पाई जाती हैं, इन सब्सटेंस वो उसके अंदर होते हैं, कंटेन कंटेनिंग होता है, ठीक है। Most of the substance ultimately pass out along with digestive waste, ये सारे के सारे जो है ना पास कर देते हैं किसके द्वारा, हम डाइजेस्टिव वेस्ट के द्वारा। This sweat and sebaceous gland, sweats glands होती है ना, या हम बोल सकते हैं sebaceous gland in the skin, skin में होती हैं, can eliminate certain substance, eliminate को करती हैं सर्टन सब्सटेंस को थ्रू देयर सेक्रीशन, किसके द्वारा सेक्रीशन करती है, मतलब ये बोल रहा है कि स्किन के द्वारा हम स्वेट ग्लैंड्स के द्वारा क्या करते हैं, पसीने को बाहर सिक्रेट करते हैं। Sweat produce by the sweat gland is watery. ये क्या बोल रहा है, स्वेट जो है ना वो प्रोड्यूस होता है, निकलता है स्वेट ग्लैंड से, पसीने वाली ग्लैंड से। इज़ अ वाटरी फ्लूइड, कैसा होता है वो, एक पानी की तरह दिखने वाला फ्लूइड होता है, कंटेनिंग NaCl, उसके अंदर NaCl प्रेजेंट होता है, स्मॉल अमाउंट ऑफ urea और लैक्टिक एसिड। ये लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो हमारी स्वीट्स ग्लैंड है वो क्या-क्या रिलीज़ करती हैं। तो भाई देख लो, NaCl स्मॉल अमाउंट में urea भी निकाल देती हैं और लैक्टिक एसिड को भी वो बाहर निकालती हैं, etcetera. Through, through the primary function of sweat is to facilitate a cooling. देखो पहला जो काम बता रहा है वो है कूलिंग, ठंडा करना, cooling effect on the body surface. देखो जब भी तुम्हारे को गर्मी लगेगी तो पसीना आएगा और उस पसीने का काम ये है कि वो तुम्हारी बॉडी को ठंडा रखेगा, ठीक है। It also help in the removal of some of the waste मेंटोनॉइड अबव। देखो यहाँ पे बोल रहा है कि ये जो भी है ना, ये हेल्प कर रहा है जो वेस्ट चीज़ है उनको बाहर निकालने में। अब यहाँ पे उन्होंने नाम बता दी, sebaceous glands eliminate certain substance like sterols, hydrocarbons and wax through sebum. ये बोल रहा है कि सेबेशियस ग्लैंड जो है वो एलिमिनेट करती है, मारती है स्ट्रोल्स को, हाइड्रोकार्बन्स को और वैक्सेस थ्रू सेबियम, ठीक है, सेबियम ग्लैंड के द्वारा बाहर निकालती है। This secretion provide a protective oily covering. ये जो मतलब सिक्रेशन हो रहा है, ये चीज़ बाहर जो निकल रही है, ये क्या करेगी, प्रोटेक्टिव ऑयली कवरिंग बना देगी फॉर द स्किन। स्किन के ऊपर एक चिकनी स्किन लगने लगेगी, तुम्हारे को ऐसा लगेगा थोड़ा चिकनापन आ रहा है। Do you know that small amount of nitrogenous waste could be eliminated through saliva. ये बोल रहा है कि स्मॉल अमाउंट में, छोटे अमाउंट में नाइट्रोजनस वेस्ट को हम एलिमिनेट कर देते हैं किसके द्वारा, सलाइवा के द्वारा। ओके, आगे देख लेते हैं। आगे है हमारे पास disorders of the excretory system. Malfunctioning of kidney can lead the accumulation of urea in blood. क्या बोल रहा है कि मल, मल फंक्शनिंग का मतलब होता है जिस तरीके से किडनी को काम करना चाहिए था उस तरीके से किडनी काम नहीं कर रही है, और क्या हो रहा है, accumulation of urea in the blood. Blood के अंदर urea जो है ना वो एक्यूमुलेट हो जा रहा है, इकट्ठा हो जा रहा है, ठीक है। अ कंडीशनल कॉल्ड यूरेमिया, ऐसी कंडीशनल को, ऐसी कंडीशंस को हम बोलेंगे यूरेमिया। मतलब तुम्हारे ब्लड के अंदर urea अगर ज़्यादा मात्रा में बढ़ रहा है तो उस कंडीशन को हम बोल देते हैं uraemia, which is highly harmful, जो कि बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो जाता है, and may lead to the kidney failure, और इससे हमारी किडनी भी फेल हो सकती है। समझ रहे हो, तुम्हारे, अ, ब्लड के अंदर बहुत ज़्यादा urea पहुँच गया, ठीक है, बहुत ज़्यादा urea है, उसके द्वारा क्या होगा, किडनी तुम्हारी फेल हो सकती है। In such patient urea can be removed by a process called haemodialysis. ये क्या बोल रहा है कि कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जिनके अंदर हम क्या कर रहे हैं, urea को बाहर निकाल देते हैं, रिमूव करा, रिमूव करते हैं। किसके द्वारा, किस प्रोसेस के द्वारा, हेमोडायलिसिस के द्वारा। During the process of haemodialysis the blood drain, उसमें हम क्या करेंगे, जब भी होमो, हेमोडायलिसिस करेंगे तो ब्लड को हम ड्रेन, ब्लड को खींच लेंगे फ्रॉम कन्वेंट आर्टरी, कौन सी आर्टरी से, कन्वेंट आर्टरी से, is pumped into the dialysing unit called artificial kidney. और उस ब्लड को हम किसमें डाल देंगे, आर्टिफिशियल किडनी में डाल देंगे, मशीन में डाल देंगे। Blood drain from a convenient artery is pumped into a dialysing unit after adding and, देखो क्या करा हमने, आर्टरी से ब्लड को निकाल लिया है, ठीक है, और उसको मशीन में डाल दिया है, ठीक है, okay, pumped into the dialysing unit after adding an anticoagulant like heparin, और इसके अंदर हम एक एंटीकोगुलेंट को ऐड कर देंगे जिसकी वजह से तुम्हारा जो ब्लड है वो जमेगा नहीं, मतलब उसके अंदर थक्का नहीं जमेगा, क्लॉट नहीं बनेगा, इसीलिए हम उसके अंदर हेपेरिन को ऐड कर देंगे। अगर मान लो हम हेपेरिन ऐड ना करें और हम ब्लड को सिंपल मशीन में ले आएँगे तब दिक्कत हो जाएगी ना, फिर ब्लड क्लॉट कर जाएगा, दोबारा हम ब्लड नहीं डाल सकते वो वाला उसको। तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, एंटीकोगुलेंट का यूज़ करते हैं जो कि होता है हेपेरिन, ठीक है, जिससे हमारा ब्लड जो है वो कोगुलेट नहीं करता है। The unit contain a coiled cellophane tube, कैसी ट्यूब होती है, cellophane tube, cellophane tube, okay, cellophane tube surrounded by a fluid, dialysing fluid having the same composition as that of plasma. से सारा का सारा ये बोल रहा है कि कंपोजिशन उसके अंदर सारा का सारा सेम होता है एक्सेप्ट द नाइट्रोजनस वेस्ट, लेकिन नाइट्रोजनस वेस्ट बिल्कुल अलग होता है। The pro the porous cellophane, ये एक तरीके का छेद होते हैं, ठीक है, सेलोफोन मेम्ब्रेन होती है, ठीक है, ऑफ द ट्यूब, ट्यूब के allow the passage of molecules, वो क्या करती है, अलाउ करती है मॉलिक्यूल्स को कि भाई यहाँ से यहाँ पे ट्रांसफर हो जाओ, based on the concentration gradient, कि कंसंट्रेशन ग्रेडियंट कहाँ पे ज़्यादा है। जैसे कि मान लो तुम्हारे ब्लड के अंदर urea ज़्यादा है और उस मशीन के अंदर urea कम है, तो ब्लड से जो, अ, urea है वो क-, ग्रेडियंट की वजह से उस मशीन में आ जाएगा, समझ पाए, क्योंकि तुम्हारे ब्लड में ज़्यादा urea है और उस मशीन में urea कम है, तो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होती है, ठीक है। As nitrogen, nitrogenous waste are absent in the dialysing fluid, ये समझ लो नाइट्रोजनस वेस्ट जो है वो बिल्कुल प्रेजेंट नहीं होता है तुम्हारी डायलिसिंग मशीन के अंदर, ठीक है, डायलिसिंग मशीन के अंदर या डायलिसिंग फ्लूइड के अंदर। These substance freely move out thereby clearing the blood, और ये भाई पूरा का पूरा क्लियर होके आगे की तरफ मूव कर जाता है। The clear blood is pumped back to the body through a vein, और हम क्या करते हैं, वेन के, वेन के द्वारा हम ब्लड को दोबारा से बॉडी में पहुंचा देते हैं आफ्टर एडिंग एंटी हेपेरिन, ठीक है। और ऐसा नहीं कि हम अभी भी हेपेरिन ही डाल के भाई पहुंचा दिया उसको, तो भाई अगर हम हेपेरिन ही डाल देंगे तो फिर उसका ब्लड कभी क्लॉट ही नहीं करेगा, दिक्कत हो जाएगी। इसलिए हम एंटी हेपेरिन डाल देंगे, जैसा था वैसा ही कर देंगे, ठीक है, और वेन के द्वारा हम उसे बॉडी में डाल देंगे। To it this method is born for thousand of uraemic patient all over the world, हज़ारों लोगों का इलाज किया गया है ऐसा।
जिसके अंदर, अ, urea ज़्यादा बढ़ गई है ब्लड के अंदर और किडनी काम करना छोड़ रही है, ठीक है। हज़ारों पेशेंट को ऐसा किया गया इस मशीन के द्वारा। Kidney transplantation is the ultimate method. अब ये क्या बोल रहा है कि किडनी का हम ट्रांसप्लांटेशन कर रहे हैं, मतलब एक इंसान के पास किडनी नहीं है, ठीक है, या उसकी किडनी ख़राब हो रही है, तो हम एक दूसरे इंसान की किडनी ट्रांसप्लांट कर दे रहे हैं, डाल दे रहे हैं उसके अंदर, ठीक है। In the correction of acute renal failure, या हम बोल सकते हैं कि उसके रेनल जो है ना वो फेलुअर हो रही है, किडनी फेल हो रही है। A functioning kidney is used in transplantation from a donor, ठीक है, प्रीफरेबली अ क्लोज रिलेटिव। क्या बोल रहा है कि हम ज़्यादा प्रीफर ये करेंगे कि उनके रिश्तेदार हों, जैसे कि मान लो, अ, बाप बेटा है तो पहले अगर बाप की किडनी फेल हो रही है तो हम बेटे की लेने की सोचेंगे कि बेटे की किडनी मिल जाए तब वो ज़्यादा बेहतर रहेगी। फिर उसके बाद और रिलेटिव्स को देखेंगे कि उनके भाई कौन थे और उनके बहन कौन थे, उसके देखेंगे। ये नहीं कि किसी की भी तुमने किडनी उठा के डाल दी, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। To minimise its chance of rejection, जिससे क्या होगा, बहुत कम चांसेस होंगे कि उसकी बॉडी रिजेक्शन करे। जैसे कि मान लो तुम्हारे डैड की किडनी ख़राब है, ठीक है, और तुमने वहाँ पे किडनी किसी और की डाल दी, तो वहाँ पे वो तुम्हारी बॉडी जो है वो रिजेक्शन स्टार्ट कर देगी, वो बोलेगी ये किडनी है ही नहीं मेरी, मेरे उसमें क्यों डाल रहे हो। तो इसलिए हम सबसे ज़्यादा प्रेफर करते हैं जो उनके करीबी रिश्तेदार होते हैं, ठीक है। By the immune system of the host, ठीक है, इम्यून सिस्टम उसका जो है वो रिजेक्ट कर देगा किडनी को और किडनी डैमेज होने लगेगी, ख़राब हो जाएगी, ठीक है। Modern clinical procedures have increase the success rate of such a complicated technique. इसमें बहुत ज़्यादा, अम, क्लिनिक में ये इंक्रीज हो गया है सक्सेस रेट, बहुत मतलब दिखा है कि हाँ कामयाबी हासिल हुई है इनको ट्रांसप्लांटेशन कराने में, ठीक है। रेनल कैलकुलाई की बात करें तो कैलकुलाई का मतलब होता है स्टोन, स्टोन और इनसॉल्यूबल मास, ठीक है, या तो हम बोल सकते हैं स्टोन, स्टोन भी इनसॉल्यूबल ही होता है, उसको हम नहीं घोल सकते, और या वो ऐसा मास जो घुल नहीं सकता, ठीक है, of crystallised salt, oxalate etcetera, ठीक है, ऑक्सलेट का बना हुआ होता है, found with in the kidney, जो किडनी के अंदर बन जाता है, ठीक है, जिससे क्या होगा तुम्हारे किडनी में स्टोन बन जाएगी और दिक्कत आना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। आगे देख लो ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस, यहाँ पे क्या बोल रहा है, जब भी तुम्हारे को नेफ्राइटिस वर्ड समझ में आए या सुनने में आए तो तुम समझ जाना कि इन्फ्लामेशन की बात हो रही है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ग्लोमेरुलर का जो है ना इन्फ्लामेशन हो जाएगा, तो यहाँ पे लिखा भी है inflammation of glomeruli of kidney, ठीक है, किडनी के अंदर जो ग्लोमेरुलाई है उसका सूज जाना ही ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस कहलाता है। ओके, सो फाइनली अपना ये वाला जो chapter है ये पूरा का पूरा कंप्लीट हो चुका है किडनी वाला। ओके, सो आई होप तुम्हारे को कुछ समझ में आया होगा, और अगर तुम अभी तक मेरी वीडियो देख रहे हो तो लाइक और सब्सक्राइब करो, और ये जो समरी है ना ये तुम पढ़ना खुद से, ठीक है। मिलते हैं अपने एक और नेक्स्ट वीडियो के अंदर।